इस current affairs funda में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ अभी शेक शर्मा और इस वीडियो में हम अप्रेल फस्ट वीक के सभी important current affairs एक साथ cover करने वाले हैं, जो भी aspirants हमारे daily current affairs नहीं देख पाते हैं, वो इस वीडियो के तुरू अप्रेल फस्ट वीक के current affairs cover कर सकते हैं, और जो भी aspirants हमारे daily current affairs देखते हैं, वो इस वीडियो के तुरू अप्रेल फस्ट वीक के current affairs को revise कर सकते हैं, साथ ही guys इस session को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारी one year की membership आप available कर सकते हैं, जिसके अंतरकत आपको चैनल पर upload होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी, इसके लिए आप 249 रुपीज पे कर सकते हैं और ये membership आपकी एक साल के लिए valid रहेगी, इसमें friends आपको daily current affairs PDF प्रवाइट कराई जाएगी, weekly current affairs PDF प्रवाइट कराई जाएगी, साथ ही monthly current affairs PDF भी आपको प्रवाइट कराई जाएगी, साथ ही जो भी हम topic wise videos मनाते हैं वो भी आपको PDF फॉर्मेट में प्रवाइट करा दी जाएगी, तो membership पाने का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा, कोई भी आपकी query हो तो comment box में हमें जरूर लिखेगा, तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो session की, सरस्वती सम्मान 2020 के लिए किसे चुना options आपके सामने है, और correct answer होगा option D, सरण कुमार लिंबाले, तो मराठी उपन्यासकार, डॉक्टर सरण कुमार लिंबाले को साल 2020 के सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है, इनका मराठी नोवल है, जिसका टाइटल है सनातन, ये 2018 में प्रकाशित हुआ था, इसी के लिए ल लाग रुपे नकद, प्रसस्ती पत्र और एक पट्टेगा दी जाएगी, साथी आपको ये भी जानना चाहिए, कि सरस्वती सम्मान साल 1991-1991 से केके बिल्ड आप फानुडेशन द्वारा दिया जा रहा है, ये हर साल किसी भारतिय नागरी को दिया जाता है, जिसकी कोई पगारे को इनकी रजना पाटली पुत्र की समरागी के लिए व्यास सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है, आगे बढ़ते हैं, भारत और अमेरिका के विसेस बलो ने संयुक्त सैन्ने अभ्यास वज्र परहार 2021 किस राज्य में किया है, ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आं के बीच में इसका ये 11 एडिशन रहा है और ये बकलो हिमाचल परदेश में संपन हुआ है, साथि आपको ये भी जानना चाहिए कि इसी साल फरवरी महीने में इंडिया और यूएस आर्मीज ने एकसरसाइज युद्ध अभ्यास इसको भी किया था, कहां पर किया था, माज आरतने कंपनी की चेर्मेन है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन ए, सेल, तो फ्रेंट्स, सोमा मंडल, ये स्टील ऑफ इंडिया लिमिटेड, यानि सेल की चेर्मेन है, और इनको इस्टेंडिंग कॉनफरेंस औफ पब्लिक एंटरप्राइज य करती है, आगे बढ़ते हैं, फल्टन से पुने तक डेमो ट्रेन को किसने रवाना किया, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन डी, प्रकास जावडेकर, तो फ्रेंट्स, यूनियन मिनिस्टर प्रकास जावडेकर ने डेमो, यानि डीजल इलेक्रि पीच में रवाना किया है, साथी आपको यह जानना चाहिए, प्रकास जावडेकर के पास तीर मिनिस्टरी हैं, एक तो है इनके पास Ministry of Environment, Forest and Climate Change, दूसरी है इनके पास Ministry of Information and Broadcasting, तीसरी है Ministry of Heavy Industries and Public Enterprises, किस राज्ये में महिलाएं, एक अप्रेल से सरकार द्वारा संचालित, बसो से मुफ्त यातरा कर सकती हैं, ओप्शन्स आपके सामने हैं, और correct answer होगा, ओप्शन B, पंजाब, तो फ्रेंट्स, पंजाब सरकार ने एदान किया है, कि एक अप्रेल यानि आज से, जो भी Government Run buses हैं, जैसे कि पंजाब रोडवेज की जो बसेज हैं, ठीक है, तो इन सब में, फ्री में यातरा कर सकेंगी, और उनको पंजाब का रेजिनेंट्स होना जरूरी है, पंजाब की में होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो AC बसेज हैं, जो गवर्मेंट द्वारा उपरेट की जाती है, उनमें इस विधा नहीं दी जाएगी, उनमें आपको टिकट देना तो वहाँ पर आप इस तरह का एक एक एक्जामपल दे सकते हैं, क्योंकि देखिए, जब अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट माईलाओ के लिए फ्री कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा, इससे क्या होगा जो फीमेल ड्रोप आउट है स्कूल की, यानि कुछ लड़िया दे कि हर तरह की होती है, कुछ काफी काफी गरीब परिवारों से भी आती है, जो किसी फैक्ट्रिया कमप्रींस में काम करती है, ठीक है, तो उनको भी डेली का अपना किराय निकालना होता है, तो उनके लिए भी जो है ये एक फाइदमंद रहेगी, उनको फ्री सर्विसेज मिल है, उसको काफी मजबूत करना होगा, जो भी ट्रांसफोर्ट इंस्ट्रास्रक्ट्चर है, और कई बसो इसको जोड़ना भी होगा, आगे बढ़ते हैं, छत्र साल कर्वेंशन सेंटर का उद्गाटन किस इस्थल पर किया गया है, तो ये किया गया है, खजुराओ ग्रूप of Monuments में, तो फ्रेंट्स, Union Minister of State for Tourism and Culture with Independent Charge, प्रहलाद सिंग पतेल और मध्यपर्देश की चीफ मिनिस्टर सिवराद सिंग चुहान ने खजुराओ में, चत्र साल कर्वेंशन सेंटर, इसका इनुगरेशन किया है, किसके तहत किया गया है, स्वदेश दर्जन स्कीम के तह, ज कई बार एक्जाम में, पूछा भी जा चुका है, अलग-अलग एक्जाम में, कि इसको कब UNESCO World Heritage Site का दर्जा दिया गया था, तो 1986, 1986 में दिया गया था, और यहां पर फिलाल केवल 23 temples ही अभी survive कर रहे हैं, और इसमें जो architecture style है, यह नगारा style architecture है यहां पर, और इसको चंदेला भारत ने, इरान को, तो फ्रेंट्स, इरान को किसके लिए किया गया है, देखे, जो इरान में, शाहीद बेहस्ति पोर्ट, ठीक है, जिसको आप च्छा बहार पोर्ट भी कहते हैं, तो इसके development project के लिए, भारत ने, इरान को, दो mobile harbor cranes, जो है, provide कर आई है, साथी फ्रेंट्स इरान की जो इहां पर यह major ports लिखे हुए है, यह आपके exam के लिए काफी important है, क्योंकि इनकी location भी पूछ लिजाती है, जिस तरह से आपके exam में चाहे, bank का exam हो, वहाँ पर भी इस तरह से capital currency पूछ लिजाती है, इसी तरह से major ports भी पूछ लिजाते हैं, ठीक है, तो देखिए, बंदर अब्बास और बंदर ए अंजाली और कीश आइलेंड और बंदर ए तुरकमन, यह सभी ports जो है, इरान में हैं, इरान के बारे में अगर और जानकारी लें, तो यहां के प्रेजिडेंट है, हशन रोहानी, सुप्रीम लीडर है, अली, खमेनई, कैपिटल है, तहरान, क को सप्लाई किये हैं, तो दो कोश्चन आपके यहां से बन गए, यह हमने MCQs के रूप में भी कवर किया था, तो यहां पर आपका रिविजन भी हो गया है, आगे बढ़ते हैं, डोक्टर हर्श वर्दन ने हाल ही में, नेट हेल्थ, वार्षिक सिकर सम्मिलन के किस एरा, तो इसको जो है, हमारे Union Minister of Health and Family Welfare, डोक्टर हर्श वर्दन ने संबोधित किया है, साथी आपको यह भी जानना चाहिए, देखे, इस तोरान डोक्टर हर्श वर्दन ने दो-तिन पॉइंट्स काफी इंपोर्टेंट बताएं, जो कि आपके exam point of view के से काफी प्रतिशत तक बढ़ाना है, काफी इंपोर्टेंट है, एक तरह से target हो गया यह, ठीक है, फ्रेंट्स इसकी वीडियो भी आप देख लिना है, हमने एक वीडियो डाली थी, भारत सरकार के जो भी target है, और किस साल तक उनको achieve करना चाते है, प्लेलिस्ट में आप जरूर देख क्रोड रुपे जो है, हेल्थ सेक्टर के लिए, जो है, एलोट किये हैं, जो की पिछले साल के बजट से 137 परतिशन ज्यादा है, साथ अगर हम डोक्टर हर्श वर्दरन सिंग की बात करें, तो फ्रेंट्स, इनके पास Ministry of Science and Technology है, Ministry of Health and Family Welfare है, और Ministry of Earth Sciences भी इनके पास है, railway zone in India, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option C, West Central Railway, तो friends, West Central Railway ने, कोटा चित्तोरगर railway section, तो इसको जो है, पूरी तरह से electrification का काम यहाँ पर पूरा हो गया है, और इसी के साथ, West Central Railways has become the first fully electrified railway zone in the country, साथ यह आपको यह भी जानना चाहिए, कि West Central Railway, इसका headquarters मध्यपरदेश के जबलपूर में है, कौन से स्री लंकाई, अंतराष्टे क्रिकेटर, पेशेवर मैच में, एक ओवर में, छे छक्के मारन वाले अपने देश के पहले खिलाडी बन गए हैं, तो यह बने हैं, थिशारा परेरा, तो फ्रेंट, थिशारा परेरा यह सीड लंका के हैं, और यह सीड लंका आर्मी टीम की और से खेल लाई थे, किसके अगेंस्ट, ब्लूम फिल्ड क्रिकेट एंड एथलेटिक क्लब के अगेंस्ट, और यहां पर इन्होंने एक अवर में 6 चक्के मार कर एक किरतिमान हासिल किया है, और फ्रेंट्स देखिए, इस साल 2021 में यह दूसरी बार हुआए, कि 6 बोलो पर 6 चक्के लगाए गए हैं, इससे पहले केरोन पॉलार ने भी, जो वेस्ट इंडीचे क्रिकेटर हैं, इन्होंने सी लंका के खिलाफ हाल ही में, टी 20 इंटरनेशनल मैच में 6 बोलो पर 6 चक्के जो हैं जड़ दिये थे, ठीक है, साथ अगर हम ओवरॉल बात करें, अगर हम प्रोफेशनल क्रिकेट की बात कर रहे हैं आपर, तो प्रोफेशनल क्रिकेट में जो थिसारा परे यह इस तरह का केरतिमान पहले ही हासिल कर चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 के नुसार, 156 देशों में भारत की क्या रेंख है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन D, 140, तो फ्रेंड्स, पहली बात तो यह है कि रिपोर्ट का नाम क्या है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021, किसके द्वारा जारी की गई है, वर्ड एकोनोमिक फोरम के द्वारा जारी की गई है, कितनी कंट्री सामिल रही, 156 कंट्री का सर्वे किया गया, और भारत की रेंख रही है, 140, कितने इस्थान फिसला है, 28 इस्तानिया पर फिसला है साथी रिपोर्ट में ये भी का आए कि भारत में जो लेंगिक भेथ है या जो जेंडर इनेक्वैलिटी है वो 3 परतिशत जो है बढ़ गई है और 3 परतिशत बढ़ कर ये अब 62.5 परसेंट तक हो गई है ठीक है आगे बढ़ते हैं और इस रिपोर्ट ने ये भी का आए देखिए ये रिपोर्ट जो है 4 एरियास पर जो है फोकस करती है Economic Participation and Opportunity दूसरा है Educational Attainment तीसरा है Health and Survival चोता है Political Empowerment साथी अगर हम बात करने पिछले साल की तो 2020 में भारत की इसमें रैंक थी 112 साथी फ्रेंट्स इसमें ये भी कहा गया है कि जो भारत में अमूमन ये देखा गया है कि सेम काम के लिए जो आदमियों को मैंस को जो सैलरी मिलती है तो उसका 1 फिफ्ट जो है विमन को प्रवाइट कराई जाती है साथी साउथ एशिया में भारत जो है तीसे रंबर पर सबसे खराब इस्तिती है और इससे खराब इस्तिती पागिस्तान की है जिसकी 153 वी रैंक है और अफगानिस्तान की है सबसे लास्ट रैंक 156 साथी फ्रेंट्स इसमें जो सबसे अच्छी जो कंटी है यह सभी country जो है काफी अच्छा perform किया है तो इस सभी points जो है आपके exam point of view से important है ठीक है खास कर कि एक तो Afghanistan दूसरा ये कि किसके द्वारा launch की गई है report का नाम क्या है कितनी country सामिल रही भारत की क्या rank रही है ठीक है और पिछले साल से भारत की rank कितनी जो है नीचे गिरी है ये भी ये point भी आप जानना चाहिए the report stated that India home to 0.65 billion women has widened its gender gap from almost 66.8% one year ago to 62.5% this year आगे बढ़ते हैं विस बैंक के नुसार वित्तवर्स 2021-22 के लिए भारत की अनुमादी GDP व्रद्धिदर क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option C 10.1% तो friends इससे पहले वर्ड बैंक ने कहा था कि 5.4% रहेगी लेकिन अब वर्ड बैंक कह रहा है कि fiscal year 2022 में 10.1% रहेगी अच्छा वर्ड बैंक की इस report का नाम क्या है South Asia Economic Focus Spring Update Report साथी friends वर्ड बैंक ने ये भी कहा है क्योंकि COVID-19 का जो एरा चल रहा है तो कभी जैसे कि lockdown भी अब लग रहा है है ना कई कई राज्यों ने जो है कुछ पार्ट में lockdown लगा दिया है तो इस तरह से ही कई कंट्रीज में भी यही सीन चल रहा है तो इन्होंने कहा है कि इंडिया में जो है हम एक रेंज आपको प्रोवाइट करा रहे हैं तो इसी बीच में जो है जे टीपी यह ग्रो करेगी 7.5% से 12.5% के बीच में यह रेज वर्ड बैंक ने प्रोवाइट कराई है हाल ही में एक नई प्रजाती जिसका नाम नाकडूबा सिंधला रामा स्वामी सदा सीवन है यह पाई गई है यह निम लिखित में से किस से सम्मन्दित है तो फ्रेंट्स यह बटर फलाई की जो है इस पिसीज है ठीक है तो यह हाल ही में पाई गई है आगे बढ़ते हैं RBI के पूर्व डिव्टी गवर्णर का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन D केसी चक्रव परती और फ्रेंट्स इनके लावा ज साथ ही जब RBI डिप्टी गवर्णर की बात हो रही है तो RBI का Board of Directors भी देख लेते हैं तो यहाँ पर गवर्णर है RBI की सक्तिकान दास और डिप्टी गवर्णर कौन-कौन है BP कनूगो, MK जैन, MD पात्रा और MR राओ हाल ही में केंदर सरकार ने सारवजनिक छेतर के चार बैंको यानि Public Sector Banks में कितनी पूंजी डाली है, यानि कितनी पूंजी, कितनी Capital Infuse की है, Options आपके सामने है और Correct answer होगा Option D, 14,500 करोड रूपे तो देखिए Central Bank of India में 4800 करोड रूपे डाले हैं, और Indian Overseas Bank में 4100, Bank of India में 3000 करोड रूपे, और Yuko Bank में 2600 करोड रूपे, Central Government ने Infuse किये हैं, देखिए Central Government ने 2021-22 के लिए Target किया है कि 20,000 करोड रूपे हम इन बैंक में डालेंगे, किन बैंक में, वो बैंक जो की RBI के PCA Framework, या इस Framework के तहट आते हैं, तो अब ये पुझी डाले जाने से इन बैंकों को, जो RBI का PCA Framework है, इससे बाहर आने में मदद मिलेगी, और ये पुझी बीना प्याज वाले Bond, यानि Recapitalization Bond के जरिए डाली गई है, तो फ्रेंड देखिए, इन तीनों को मिला कर तो 14,500 करोड साथी इससे पहले गवर्मेंट ने पंजाब एंड सिंद बैंक में 500 करोड रूपे इन फ्यूज किये थे, तो टोटल मिला कर 20,000 करोड रूपे यहां पर गवर्मेंट ने इन फ्यूज कर दिये हैं, साथी आपको ये भी जानना चाहिए, इंडियन Overseas Bank, इसके MD & CEO है, पार् वेंकटा राओ, और हैटकोर्टर से मुंबई में, साथी यूको बैंक, इसके MD & CEO है, अतुल कुमार गोयल और हैटकोर्टर से कॉलकाता में, तो इन चारो बैंकों में जो है, गवर्मेंट आफ इंडिया ने हाल ही में कैपिटल इंफ्यूज की है, आगे बढ़ते हैं, निम FIFA मईदा विस्वकप 2023 की मेजबानी करेंगे, जहां इस विस्वकप का जो पहला मैच है, यह Auckland, New Zealand में खेला जाएगा, वहीं जो final है, यह Australia के Sydney में खेला जाएगा, साथ ही आपको इभी जानना चाहिए, कि 2022 FIFA Men's World Cup, यह कतर में होगा, और अगर हम FIFA की बात करें, तो FIFA यानि International Federation of Association Football, इसका headquarters, जीूरिक, सुरिजरलेंड में है, और इसके जो प्रेजिडेंट है, इनका नाम है, जियानी इनिफेंटीनो, साथी फ्रेंट्स, यह जो Women's World Cup है, यह 9 cities में खेला जाएगा, आगे बढ़ते हैं, वर्स 2019 के लिए, परतिश्ठित, 51 वे, दादा साहब फाल के पुर इसकार हैं, जो 2019 के लिए दिये जा रहे हैं, तो Information and Broadcasting Minister पर का जावडेकर ने Announce किया है, कि रजनी कान्त को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, साथी आपको यह भी बता दें, कि जो रजनी कान्त हैं, इनकी जो सबसे पहली मूवी थी, यह थी, अपुर्वा, रंगन गा ठीक है, कभी-कभी इस तरह से question पूछ लेते हैं, तो कोई भी चीज हमें miss नहीं करनी है, अगर आएगी exam में तो ठीक है, नहीं आएगी तो कोई बात नहीं, यह तो पढ़ने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है, अच्छा आप बात करते हैं, दादर साफ फाल के award की, तो 1969, 1969, यानि 1969 में इनको जो है, institute किया गया था, इन पुरुसकारों को, किसके द्वारा दिया जाता है, डारेक्टरेट और फिल्म फेस्टिवल्स के द्वारा दिया जाता है, जो की ministry of information and broadcasting के तहते एक organization है, साथी यह जो award दे गए हैं, तो इसके लिए कोई committee भी बैठी होगी, तो सुभास गाई, मोहनलाल, संकर महादेवन और बिश्वजीत चेटर जी, यहां से भी friends question बन जाता है, इसलिए आप इन सभी नाम को भी याद रखिएगा, साथी आपको बता दे कि 2018 में लास्ट बार ये अमिताब बच्चन को दिया गया था, निमलिखित में से किस DRDO परियोक and development establishment, तो friends यह जो है आपका DMSRDE, जो मैंने आपको लेब बताई है, यह DRDO की लेब है, और इसका headquarters कानपूर में है, तो इसने lightweight bulletproof jacket बनाए हैं इंडियन आर्मी के लिए, DRDO की बात करें तो 1958 में इसका गठन हुआ था, चेर्मैन है Dr. G. Shatish Reddy, और 50 से भी ज्यादा DRDO की लेबर हैं पुरे भारत में, और इसका motto है, बलश्य मूलम विज्ञानम, strength origin is in knowledge, अर्थव्यस्था को पुनर जीवित, यानी revive करने के लिए, केंद्र सरकार 2021-22 की पहली छमाई में कितनी राशी उधार लेगी, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, 7.24 lakh करोड रुपीज, तो देखे पहला हमारा जो ये quarter रहने वाला है, half quarter, इसमें 7.24 lakh करोड रुपाई की हम बोरोइंग करेंगे, यानी जो है, उधार लेंगे, अच्छा, अब इसमें ये कहा है, कि according to the budget for 2021-22, the government's gross borrowing was estimated at rupees 12.05 lakh करोड रुपीज, देखे, एक तो होता है, net borrowing, ठीक है, net borrowing मतलब, जितना उधार सरकार मार्केट से लेगी, एक होता है, gross borrowing, gross borrowing में क्या होता है, net borrowing plus repayment of previous loan, ठीक है, gross borrowing में क्या होता है, repayments of past loan, जो आपने पहले के loan लिये हैं, उनका भी तो repayment करना है, तो इन में अगर आप net borrowing को जोड़ देंगे, तो ये बन जाएगे आपकी gross borrowing, तो gross borrowing कितनी है, सरकार की, rupees 12 12.05 lakh crore rupees, और government ने कहा है, कि अभी फिलाल के लिए हम 7.24 lakh crore rupees जो है, बोरो करने वाले हैं, first half, जो 2021, 2022 का जो ये fiscal year है, इसका first half जो है, इसके लिए हम 7.24 lakh crore rupees लेंगे, और पूरे साल के लिए हमारी borrowing रहने वाली है, 12.05 lakh crore rupees, साथी gross borrowing में में आपको बता दिये हैं, तो ये स तो किसके थूर उठाती है, जो इसकी data securities और treasury bills होते हैं, इसके लिए उठाती है, क्योंकि government के पास fiscal deficit होती है, fiscal deficit क्या होता है, जो भी government के expenditure है, अगर आप उन में से जो government का revenue है, उसको आप अगर सब स्टैक कर देंगे, तो fiscal deficit जो है आपकी निकल जाती है, ठीक है, इसको as a percentage of GDP के रूप में calculate किया जाता है, ठीक है, यानि जब government का expenditure जादा हो, और government का revenue कम हो, तो उसमें जो अंतर आता है, उसे fiscal deficit कहते हैं, साथी friends आपको ये भी जानना चाहिए, कि fiscal year 22, के लिए जो budget में कहा गया है, कि fiscal deficit जो है, ये GDP की 6.8% जो है, आ की गई है, इतनी रहनी चाहिए, जबकि जो हमारा पिछला अब जो fiscal year हमारा समापत हो है, fiscal year 21, इसमें जो है, हमारा 9.5% रहा था, क्या, ये fiscal deficit, ठीक है, तो ये दोनों आकड़े आपके लिए काफी important है, साथी government ने budget में ये भी कहा है, कि हम fiscal year 26 के लिए 4% जो है, आक रहे हैं, कि fiscal deficit government of India की रहने वाली है, ठीक ये आपका, कि gross borrowing की definition मैंने आपको बता दी, साथी कितना target government ने रखा है, कि हम इतना लेंगे, साथी friends, ये कि जो हमारा fiscal year 22 है, इसमें जो है, fiscal deficit का target कितना रखा हुआ है, और 26 तक के लिए कितना target है, आपर government of India ने रखा हुआ है, साथी friends, government of India ने RBI को ये कहा है, कि आप जो retail inflation target है, इसको 4% plus minus 2% बनाये रखिए, कब तक 31 मार्च 2026 तक, ठीक है, तो ये भी आपके लिए, ये सबी points आपके लिए काफी important है, इनको आप note कर लीजेगा, आगे बढ़ते हैं, union bank और निमलिकित में से किसने सहे branded संपर्क रहित, रुपे card, uni carbon card, launch किया है, तो देखिए, uni carbon card, तो ये union bank of India ने किसके साथ मिलकर launch किया है, ये contactless रुपे card है, तो fans ये किया है, इनोंने HPCL के साथ मिलकर, तो HPCL यानि हिंदुस्तान petroleum corporation limited के साथ मिलकर, union bank of India ने uni carbon card, इसको launch किया है, देखिए, इस तरह के card क्या होता है, जब कोई एक bank किसी petrol company के साथ, इस तरह का card launch करता है, तो मान लीजिए, ये card लेकर अगर आप हिंदुस्तान petroleum corporation limited से जो है, आप यहां के petrol pump से आप तेल भराएं, और इस card के through payment करें, तो आपको कुछ reward से या फिर bonus point दिये जाते है, union bank of India के तरफ से, union bank of India के अगर बात करें, तो MD and CEO है, किरन राय जी और headquarters है मुंबई में, NPCI की बा headquarters है मुंबई में, साथी आप कोई भी जानना चाहिए, कि जो ये HPCL है, ये ONGC की subsidiary firm है, साथी फ्रेंट्स इसी तरह का एक card, state bank of India ने और Indian oil, इन दोनों ने मिलकर भी launch किया था, state bank of India and Indian oil, launch a co-branded contactless, रुपे debit card, तो ये जनवरी 2021 का current affair है, तो ये भी आपके लिए काफी important है, बार्दे रिजर्व बैंक ने किस तारीक तक आवरती online लेन देन प्रसंस करण के लिए समय सीमा बढ़ाई है, इंगलिश में देख लेते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया extended the timeline for processing recurring online transactions by which date, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा option C, सितंबर 30, 2021, समझेंगे इसका मतलब, friends आप मे question पढ़ा कीजिए, तो friends पहले हम English में ही पढ़ा करते थे, फिर कुछ experience कहने लगे कि Hindi में question पढ़िए, तो friends यह हम लोगों के लिए एक dilemma हो जाता है कि कि किस में पढ़ा जाए, तो friends अगर हम Hindi में पढ़ते हैं, देखे English में तो लिखा हुआ है, है ना, तो देखे थोड़ा extra प्रियास तो आपको भी अपनी और से लगाना होगा, वीडियो को पॉस्ट कर लिजिए, इंग्लिश में पढ़ लिजिए, ठीक है, अगर आपको Hindi में दिक्कत है, तो English में पढ़ लिजिए, और explanation भी आपको Hindi में, English में दी गई है, ठीक है, तो एक तरह से आप अपने आप स अगर आप effort लगाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, और जो भी हम explain करते हैं, वो ही लिखा रहता है, ठीक है, तो English में वालों को मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए, क्योंकि दोनों का हैं पर धियान रखा जाता है, अच्छा, अब बात करते हैं इस question की, देखे, Reserve Bank of India extended the timeline for processing recurring online transactions by 6 months to September 30, 2021, देखे, friends, ये क्या, इसका क्या मतलब है, recurring transactions, देखे, कभी-कभी ऐसा होता है, जब आप मान लिजे, पे-टी-म से आपने कोई बिजली का बिल आपने, जो है, भुकतान किया, तो वहाँ पर फिर पे-टी-म आपको कहता है, कि आगे आने व पर उसको कर दीजिए, यानि कि अपने आप जैसे ही बिल वहाँ पर रेजिस्टर होगा, और आपका जो है, बिल कर जाएगा, ठीक है, आपको कुछ भी करने की जुरुत नहीं है, आपके एकाउंट से वो बिल जो है, उसका भुकतान कर देंगे, तो RBI ने कहा है, कि अब इ इस तरह से नहीं होगा, कि recurring transactions, इसका मतलब मैंने आपको बता दिया, कि automatic ही अपने आप बिल कट रहा है, मानलीजे आप जो है, कुछ फ्लार्स अपने घर में लगाना चाहते हैं, ठीक है, और आपने किसी company को कहा है, कि भाई तुम हर हफते हमारे आप फ्लार्स दे देना, औ और जो है, automatic payment होती रहेगी, ठीक है, वो अपने आप आपके उससे payment कटती रहेगी, ठीक है, तो अब इस तरह की चीजे नहीं होगी, अब क्या होगा, कि जो भी service provider है, वो आपको एक code भेजेगा, ठीक है, एक OTP type का हो सकता है, जब उसको आप, वो OTP जब verify हो जाएगा, उसक चाहती थी, कि 31 मार 2021 तक सभी चीजों में ये apply हो जाए, ठीक है, जितनी पी service provider है, ये इसको apply कर दे, लेकिन ये इसमें fail हो गई, इनोंने नहीं कर पाए, तो अब RBI ने जो है, 30 सितंबर 2021 तक इस service को बढ़ा दिया है, कि आप इतनी तारीक तक अब इसको जो है, इसके साथ comply कर दीजिए, साथी friends, हाल ही में RBI ने क्या किया था, कि जो ये recurring transactions हैं, तो इसकी limit भी बढ़ा दी थी, 2000 रूपे से 5000 रूपे बढ़ा दी गई थी, एक जनवी 2021 को, यहां से भी एक question बन सकता है आपके लिए, RBI enhanced a limit for contactless card transactions and e-mandates for recurring transactions through cards from 2000 to 5000, बिनोबा सेवा प्रतिस्थान के सहयोग से, आयूस मंत्राले ने आयूरवेद पर्व किस सहर में आयूजित किया, options आपके सामने हैं और correct answer होगा, option D, भूवनेश्वर में तो friends, भूवनेश्वर में ये आयूरवेद पर्व, इसको जो है, होस्ट किया गया है, किस के द्वारा, विनोबा, सेवा, पर्तिस्थान और ministry of ayus के द्वारा, साधी friends, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ayus का मतलब होता है, आयूरवेद योगा एंड नेचुरेपै ये कॉलकाता में है, National Institute of Siddha, ये चेननई में है, All India Institute of Ayurveda, ये डैली में है, National Institute of Ayurveda, ये जैपूर में है, National Institute of Naturopathy, ये पूने में है, National Institute of Yunani Medicine, ये बैंगलोरू में है, North Eastern Institute of Ayurveda and Homopathy, ये शिलोंग में है, साथी National Ayurveda Research Institute of 4 पंच कर्मा, ये चेरूतरूती के रला में है, तो फ्रेंट्स, यहां से भी question एक बन जाता है, इन सभी को आप note down कर लीजेगा, चाहे screenshot ले लीजेगा, आगे बढ़ते हैं, निमलिखित में से कौन, LEED, जीरो कार्बन परमानन प्राप्त करने वाला, दुनिया का पहला होटल बन गया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option B ITC Windsor Bangaluru, तो फ्रेंट्स, ITC Windsor Bangaluru, यह पहला होटल बन गया है, पुरे विश्व का, जिसने की LEED, जीरो कार्बन सर्टिफिकेशन प्राप्त किया है, ठीक है, और किसके दुआरा दिया गया है, USGBC, यानि United States Green Building Council के दुआरा, किसले दिया गया है, देखिए, जो ITC Windsor है, त के दुआरा प्रवाइट कराई जा रही है, साथी फ्रेंट्स, आपको यह भी जानना चाहिए, LEED, इसकी फिलफोर्म होती है, Leadership in Energy and Environmental Design, कई सारे एकजाम में पुछी जा चुकी है, इसकी फिलफोर्म, तो इसको आप, जो है, जरूर नोट डाउन कर लिजेगा, तो यह जो है ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग सिस्टम है, अमेरिकी राष्टपती, जो अबेडेन ने किस भारती अमेरिकी को, DC डिस्टिक नियाय अलय के, नियाय थी, इसके रूप में नामित किया है, ठीक है, तो यूएस प्रेजिडेंट, जो अबेडेन, डॉमिनेटेड, विच इंड अचा, तो इनको जो है, न्युक्ट किया गया है, इतना ही जानना काफी रहेगा, साथ ही मैं आप यह भी जान लीजी, कि हाली में, dr. vivek is Mourthy, सर्जन औरल भी बनाया गया है, ठीक है, us में, जो बाइड़न के सर्जन औरल, के रूप में ने नियुक्त किया गया है, vivek मुर्थी विश्व ऑर्टिज्म जागरुकता दीवस 2021 किस दिन मनाया जाता है या किस दिन मनाया गया है तो यह मनाया गया है फ्रेंड्स दो अप्रेल को और इसका थीम रहा है इस साल इंक्लूजन इंद वर्कपेस चैलेंजेस एंड ओपॉर्चुनिटीज इन पोस्ट पैंडेमिक वर्ड देखें जो यह और्टिस्म है यह एक तरह की स्तरह की कंडिशन है जिसमें बच्चों का दिमाग ठीक तरह से जो है करें वड़ते हैं निलम सहानी को किस राज्य का निया राज्य चुनाव और नियूक्त किया गया है तो यह किया गया है आंदरप्रदेश को अंदरप्रदेश की इनको इस्टेट इलेक्शन कंपिशनर नियूक्त कि गयी है अच masturbate के सीम महें इन्होंने जो है आंद्रप्रदेश से गवर्णर विस्व भूशन हरीचंदर को जो है इनका नाम रिकमेंट किया था और गवर्णर है इन्होंने भी इसमें अपना एसेंट दे दिया था अपनी मंजूरी दे दी थी साथी फ्रेंट्स आपको भी जानना चाहिए अगर हम आंद्रप्रदेश से जुड़े हाल ही कर इंटरफेर्स की बात करें तो यहां के जो सीम है वाइस जगनमोहन रेड़ी इन्होंने हाल ही में कुर्णोल एरपोर्ट इसका उधार्टन किया है और इसका नाम इन्होंने उयल इवर्ली एटली क्लीरी जो की अमेरिकन है इनका हाली में निधन हो गया निम्लिकत में से कौन सी बच्चों की किताब उन्होंने नहीं लिख की है तो फ्रेंट्स देखे जिस तरह से यहां पर हम उनको रसकिन बॉंड को मानते है पच्चो के राइटर जिस तरह से इसी तरह से फ्रेंड्स ये भी विस्व में चिल्डरन्स से रिलेटेड वुक्स लिखने में खाफी फ्रेमस हैं तो इनकी अएल ही में निधन हो गया है तो हमें बताना है कि इनकी इन में से कौन सी book नहीं है ठीक है तो friend जो ये पहले वाली है Charlotte's Web ये जो है इनकी book नहीं है बाकी की तीन इनकी book है ठीक है तो basically question इसी तरह से मन सकता है कि जो ये जो आपकी ये Beverly Aitly Cleary है ठीक है ये कौन थी तो ये American author थी कर्मचारी राज्य बीमा निगम यानी Employees State Insurance Corporation सामने है और करेक्ट आंसर होगा option C मुकमीत S बाटिया तो इन्हें ESIC का महानिदेशक जो है बनाया गया है साथी फ्रेंट्स आपको ये भी जानना चाहिए कि जो Employees State Insurance Corporation है यानि ESIC ये Ministry of Labor and Employment के अंतरगत कार्य करती है और इसका headquarters New Delhi में है साथी फ्रेंट्स अगर हम ESIC के बारे में और जानकारी लें तो इसकी स्थापना 24 फरवरी 1952 को हुई थी और Employees State Insurance Act के तहत ESIC Employees State Insurance को मैनेज करती है तो एक्ट कौन सा है Employees State Insurance Act 1948 इसके तहत Employees State Insurance को मैनेज करती है आगे बढ़ते हैं L&T Technology Services के CEO और MD के रूप में किसने पदभार समाला तो options आपके सामने है और correct answer होगा option A अमित चड़ाने साथी फ्रेंट्स आपको ये भी जानना चाहिए कि L&T Technology Services इसका headquarters वडोधरा गुजरात में है Message Galaxy परतियों किता में भारत का परतियों दित्व कोन करेंगी कि विंग कमांडर शुरूती चोहान है ये वर्ड ब्यूटी पीजेंट 2021 में सेकंड रनर अप रह चुकी हैं साथी ने हाली में महाराष्ट विमन एचीवर्स अवार्ड मिला था और आइकोनिक विमन अवार्ड भी इनको दिया गया था स्टीपी इंटरनेशनल के द्वारा विज्ञान आधारित स्टार्ट अप का समर्थन करने के लिए निम्लिखित में से किसने एम प्राइम लॉंच किया है तो फ्रेंड इसका सही आंसर होगा option D नीति आयोग देखे फ्रेंड जहां भी आपको एम दिख जाए तो इसका मतलब है वहाँ पर नीति आयोग जरूर इनवॉल्फ है ठीक है एम का मतलब है अटल इनोवेशन मिशन अच्छा अब बात करते हैं question की तो देखे प्राइम का म इस start-ups के लिए launch किया गया है जो कि science-based कोई innovation अपनी कर रहे है कोई program अपना जो है उसको चला रहे है ठीक है तो उनको promote करना जो है इस एम प्राइम का मकसद है इसके लिए नीति आयोग ने यानि एम ने अटल इनोवेशन मिशन ने Bill and Melinda Gates Foundation के साथ साज़ेदारी भी किये है और इस program को जो implement करेगा ये करेगा venture center साथी friends आपको ये भी जानना चाहिए देखिए नीति आयोग के अगर बात करें तो basic knowledge आपको मालूमी होगी कि एक जनवी 2015 को इसकी स्थापना की गई और चेरपरसन नरेंदर मोदी है और वाइस नीति आयोग के द्वारा चलाए गए हैं एक है समावेस दूसरा है इंडिया नोलेज हब तो direct question मन जाता है इंडिया नोलेज हब ये किसका एक flagship program है तो चार option आपको दे दिये जाएंगे और पूछ ले जाएगा तो आंसर होगा नीति आयोग साथी friends ये important है आपके लिए और ये एक एक्जाम में पूछा भी जा चुका है एक तो एक्जाम में आ चुका है देखे नेशनल इंस्टिट्यूट ओफ लेबर एकोनोमिक्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट यानि एन आई एल ए रडी तो फ्रेंट्स ये इस्टिट्यूट जो है नीति आयोग से एक एजनसी से जुड़े हुए हैं दोने इस्टिट्यूट तो उस अवस्था में भी जो इसका आंसर होगा वह होगा नीति आयोग ठीक है चार ओर्गनाइजेशन आपको दी जा सकती है पूछा जा सकता है कि किस से जुड़ा हुआ है तो आंसर होगा नीति आयोग साथी एम का मैंने आपको मतलब बता दिया अटल इनोवेशन मिशन लैंक शायर क्रिकेट ने 2021 रोयल लंडन कप के लिए किस भारती अंतराष्टे बल्लेवाच को अनुबंदित किया है यानि साइन किया है तो फ्रेंट्स इसका सही आंसर होगा ओप्शन भी स्रेश अईयर तो फ्रेंट 2021 रोयल डंडन कप जिसको की इंग्लेंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ट द्वारा चलाया जाता है तो इसमें जो है लैंक शायर क्रिकेट ने जो है स्रेश अईयर को साइन किया है और इस क्रिकेट कलब की और से खेलने वाले ये 6th इंडियर मन जाएंगे इन से पहले किये कर बात करें तो ये जो है डेली कैपिटल के कैप्टन है लेकिन हाली में ये इंजर्ड हो गए है तो इस वज़े से रिसप पटेल को डेली कैपिटल का कैप्टन बनाया गया है भारत में सैन्य फार्म को कितने वर्सों की सेवा के बाद बंद कर दिया गया है मिलेटरी इंडिया को दैंडिया ख्लों आफ्टर मैनिह ओफ सर्वीश तो फ्रेंट्स इसका सही आंसर ओगा ओप्शन डी if so बती साल बाद इंडिया फwest durum कि तो फ Tack कि एक इस मार्ड दोजार या किसковा अ國 को बंद कर दिया गया है बेसिकली इनका उपयोगीता ये थी देखी ये ब्रिटिश टाइम से चले आ रहे हैं तो उस वक्त क्या होता था कि अपने सैनिकों को अच्छी क्वालिटी का दूद प्रोवाइट कराने के लिए ये अच्छे सेवा की जाती थी ताकि दूद उपलब्द हो सके अच्छी क्वालिटी का दूद उपलब्द हो सके अब देखे भारत में हर कोने में दूब उपलब्द है ऐसा कोई नहीं है जरहापर दूद आसानी से उपलब्द ना हो पाए तो इसी वज़े से इनके रख- उजागर हुई थी तो फ्रेंट्स इसी लिए भी इसको जो है बंद कर दिया गया है और अब जो यह भूमी है जहां पर यह फार्म्स बने हुए हैं इनको डिफेंस मैनुफेक्चरिंग और स्टोर्स के लिए कारे में लाए जाएगा साथी फ्रेंट्स इसी से अब भारत सरकार को 280 करोड रूपे का बचत होगी साथी आपको यह भी बता दें कि जो पहला मिलिटरी फार्म है यह सबसे पहले उत्रप्रदेश के इलाबाद यानि प्रयाग राज में 1889 इस वर्स जो है खोला गया था साथी फ्रेंट 2016 में लेक्टेंट जनरल डी पी शेकाटकर रिटायर्ड तो इन्होंने जो है रिकमेंट किया था कि जो मिलिटरी फार्म से इनको बंद कर देना चाहिए और साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि Ministry of Agriculture के साथ मिलिटरी फार्म से मिलकर प्रोजेक्ट फ्रेस्वाल इसको भी लौंच हिया था जो कि वन ओफ दे लार्जेस्ट क्रोस कैटल ब्रीडिंग प्रोग्राम रहा है हमारे देश का केंद्र की योजना एक वर्ज के भी तर देश के प्रतिएव भूखंड को किस नामक 14 अंकिये पहचान संख्या जारे करने की हैं इंगलिश में देख लेते हैं अब जो भी भारत में देश में जो भी हमारा प्रतियग भूखंड है ठीक है जो भी plot है land plot है तो भारा सरकार उसको एक नाम देना चाहती है ठीक है तो उसमें क्या होगा 14 यह पैचान संख्या वह होने वाली है चोदा अंक का वो एक जैसे हमार आधार काड़ है इसी तरह से जो है एक चोदा अंकों का कुछ होने वाला है और उसमें जो है उसका नाम बताना है आपको कि क्या है ठीक है तो इसका नाम है फ्रेंड्स यूनिक लेंड पार्शल आइडेंटिफिकेशन नमबर तो इस चोदा अंका जो यह है यह नाम है यूनिक लेंड पार्शल आइडेंटिफिकेशन नमबर तो इससे क्या होगा जो भी एवरी प्लोट जो भी है परतिये एक भूकंड जो है तो उसको जो है एक पहचान दे दी गई है अच्छा इसके बारे में जान लेते हैं देखिए शोर्ड में आप कह सकते हैं यू ल पी आई एन ठीक है तो अब यह क्या है हिंदी में अगर हम फ्रेंड इसको बोलेंगे तो विशिष्ट भूकंड पहचान संख्या हिंदी वाले भी ठीक है इसको नौट कर लिजेगा तो देखिए इसमें क्या होगा कि देश में परती एक भूकंड की ओएक चोदा अंक्ये पहचान संख्या जारी की जाएगी ठीक है इसे आप जमीन की आधार संख्या भी कह सकते हैं और देखिए अब तक जो है दस स्टेट्स इस स्कीम को लॉंच कर चुके हैं और पूरे भारत में मार्च 2022 तक ये लॉंच कर दिया जाएगा और फ्रेंड्स इसमें क्या है कि भूकंड की पैचान उसके देशांतर और अक्सांसों के आधार पर की जाएगी साथी इसका फायदा ये रहेगा कि जो भी भूमी संबंदी दोका धड़ी है उस पर रोक लगेगी और साथी फ्रेंड्स देखिए साथी जो लेंड इक्विजीशन है यानि भूमी अधिकरण है वो भी इजी हो जाएगा ठीक है और जो रियल इस्टेट टांजेक्शन हैं वो भी उनमें भी ट्रांस्पेरेंसी आ जाएगी ठीक है कोई बस्ता चार ना हो उसमें तो उसमें भी एक ट्रांस्पेरेंसी हो जाएगी साथी फ्रेंड्स जो भी कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि लेंड प्रोपर्टी का पता ही नहीं लग पाता है कि यह किस की है तो उसमें भी कई विवाद चलते हैं तो उन में भी जो है उन विवादों में भी यहाँ पर फाइदा मिलने वाला है साथी फ्रेंड्स आपको यह जानना चाहिए कि भारत सरकार ने यह कहा है कि जो यह जो ये जो हम ये number launch करने वाले हैं तो ये electronic commerce code management association standard और open geo special consortium standards ठीक है इनके आधार पर इसको launch किया गया है आगे बढ़ते हैं साथ ये आपको भी जानना चाहिए कि digital india land records modernization program ये 2008 में launch किया गया था आगे बढ़ते हैं friends भारत और किस देश ने संयुक्त उत्पादन सैन्य हार्डवेर के निर्यात पर सहमती व्यक्त की है India and which country have agreed on joint production export on military hardware options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D South Korea और friends आपको ये भी जानना चाहिए देखे question तो खुद में ही अपने आप self-explanatory है ठीक है तो इसमें आपको ये जानना चाहिए कि जो South Korea के defense minister है Suh Wok ये friends हाली में इंडिया की visit पर है 3 day visit पर थे ठीक है अब तो ये चले गए है तो इसी भी जो है ये pact sign किया गया है South Korea की बात करें तो president है Moon Jae-in और capital है Seoul currency है South Korean won और हाली में अगर हम current affairs की बात करें तो राजनाथ सिंग ने और Suh Wok ने मिलकर डेली केंट में इंडो कोरियन friendship पार का उदखाटन भी किया है निमलिखित में से किस इस्थान पर भारत में संयूक्त logistic node यानि joint logistics node का संचालन नहीं किया गया है question ध्यान से पढ़िएगा नहीं किया गया है तो friends options हैं आपके पास Mumbai, Port Blair, Guwahati या विशा का पटनम तो इसका सही answer होगा option D विशा का पटनम तो इसका मतलब क्या हुआ कि Mumbai, Port Blair और Guwahati में जो है joint logistics node इनको जो है operationalized कर दिया गया है देखते हैं question का क्यों चर्चा में है ये Chief of Defense Staff General VP नरावत इन्होंने हाली में तीसरा joint logistics node JLN इसको Mumbai में operationalized कर दिया है इससे पहले एक जनवरी 2021 में Guwahati में Port Blair में भी इसको operationalize कर दिया गया है तो friends देखे इसका क्या मतलब हुआ तो इसमें ये है कि जो भी भविश्य में मान लीजे कोई युद्ध की स्तितिया जाती है ठीक है War condition आ जाती है तो उसके लिए जो है तीनों सेनाओं को ससक्त बनाने के लिए ये एक जो है काफी अच्छा कदम उठाये गया है Logistics का मतलब आप समझ सकते है कि जैसे जो Army के Equipments है ठीक है Ammunition है तो उसका Transportation किस तरह से हो ठीक है किन वाहनों में उनको ले जाए जाए तो इस तरह की सभी Services के लिए ये तीन Junction जो है बनाए गई है Mumbai, Goaati और Port Blair में आई ओप आप इसको समझ गए होंगे आगे बढ़ते है भारत एक मध्यस्ता पैनल के फैसले के खिलाफ अपील दायर करने की परिकरिया में है जो उसे किस British तेल फर्म को 1.2 billion डॉलर वापस करने के लिए कह रहा है Question English में भी देखेंगे India is in the process of filing an appeal against an arbitration panel ruling asking it to return 1.2 billion dollar to which British oil firm Friends काफी important question है और कई 2-3 महीनें से देखें ये चर्चा में बना हुआ है तो कई टाइम से मैं इसको include करना चारा था लेकिन इसका number नहीं आ रहा था तो इसलिए आज इसका number आगया इस question का और काफी important है और इसी term में ये question आपसे पूछा जा सकता है तो देखें इसका सही answer होगा option D Cairn Energy अब बात करते हैं इस question की देखें पहले तो जान लीजी जो Cairn Energy है ये एक British oil firm है तो हाली में क्या हुआ कि International Arbitration Tribunal ने अपने एक फैसले में Cairn को हुए नुकसान की भरपाई के लिए भारत सरकार से 1.2 billion US dollar देने के लिए कहा है और इसने साथ ही ये भी कहा है कि भारत ने UK India Bilateral Investment Treaty जो की 2014 में साइन की गई थी इसके तहर अपनी जो दाइत्व है जो इनकी duty हैं उनका उलंगन कर 10,247 करोड रुपे का tax का फंड जो है ब्याद सहीत वापस करें साथ ही फ्रेंट्स जो भारत सरकार ने केरन इंडिया का जो केरन इंडिया है जो इस केरन एनर्जी की जो इंडिया में जो ब्रांच है केरन इंडिया तो इसके 10% stake भी जो है इसने भारत ने सीच कर लिये थे तो ये भी कहा है कि इनको भी आप रिलीस कीजिए और जो भी कंपनी का फंड है उसको ब्यात सहीत आप वापस कीजिए तो फ्रेंट्स ये दोजार शायद 6 या 7 से मामला चला रहा है कुछ टेक्स सम्बंदित ये मामला है अगर इसमें काफी काफी जो है इसमें डीप जाने की जुरूत है अगर समझा जाए तो अगर यहां पर मैं आपको इसमें बताऊंगा तो काफी टाइम इस लेक्चर में लग जाएगा तो केवल आपके लिए इतना ही जानना जुरूरी है जितना कि यहां पर आपके लिए लिखा गया है ठीक है फ्रेंड् पर 10,247 करोड रुपे का टेक्स लगाया और केरन इंडिया भे 10% के जो इस्टेक हैं उनको सीज किया फिर उसके बाद केरन इंडिया ने क्या किया अपील की इंटरनेशनल टुपिनल में अपील की वहाँ से जो है फेवर इंडिया के पक्स में नहीं हाया और इंडिया को कहा आगया कि आप जो है कंपनी का फॉंड ब्यास सहीत वापस करो और 1.2 बिलियन यूएस टोलर भी इनको आप जो है नुक्सान की भरपाई के लिए इनको दो अब भारत सरकार जो है इसको अपील करना चाहती है यानि एक बार फिर से रिव्यू के लिए कहना चाहती है कि हम कि या आप इस फैसले को रिव्यू कीजिए ठीक है तो इसके अगेंस्ट अब अपील करने वाली है भारत सरकार ठीक है तो इसलिए ये कोशन काफी इंपोर्टेंट है आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज सांतिर ओग्रो सेना 2021 यानि फ्रंट रनर ओफ तपीस किस देश में इनकी जो है सवी बर्थ एनिवरस्री मनाने के उपलक्ष में और बांगलादेश लिबरेशन के 50 साल पूरे होने के उपलक्ष में यह एक्सरसाइज मनाई जा रही है यह संपन की गई है इसमें रोयल भूटान आर्मी स्री लंकन आर्मी बांगलादेश आर्मी और भारतिय आर्मी ने भी इसमें पार्टिस्पेट किया है साथ ही इस एक्सरसाइज का थीम रहा है रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशन और इसमें कुछ कंट्री जो हैं ऑब्जरवर के रूप में भी कारे किया यूएस से यूके टर्की साथी अरब कुवैत सिंगापूर इन सभी ने लेंडन के मेर हैं साधिक खान तो इन्होंने अरविंद केजरिवाल को इस वर्ड सिटीज कल्चरर फोरम में पार्टिसपेट करने के लिए इनवाइट किया है तो फ्रेंट जैसे की नाम सी पता चल रहा है कि सिटीज कल्चरर फोरम है ठीक है तो यहां पर जो है चालीस से ज्यादा सिटीज इसमें पार्टिसपेट करती हैं और जो भी कल्चरर रिलेटेड या फिर क्रियेटीविटी रिलेटेड जो भी इंपोर्टेंस है या फिर इंपेक्ट है सिटीज पर उसके बारे में हैं आपर डिसकस किया जाता है और इसका थीम रहने वाला है answer होगा option a my NEP 2020 तो देखे union education mr. रमेश पोक्रियान निशंग launched the my NEP 2020 platform for nc platform of ncte web portal किसले launch किया गया है friends देखे national professional standards for teachers और national mission for mentoring program membership इसके लिए draft तियार किया रहा है पहले draft तियार किया जाता है उसके बाद जब वह approve हो जाता है तो फिर वह एक policy के रूप में सामने आता है ठीक है जैसे कि national education policy का पहले draft बनाये गया था उसमें कई लोगों के suggestions मांगे गए थे उसके बाद फिर वह policy approve कर दी गई फिर वह policy के रूप में सामने आई तो इसी तरह से यह जो national professional standards for teacher और यह NMMM NMM इसके लिए draft बनाये जा रहा है ठीक है तो इसमें जो है लोगों से suggestion मांगे गए हैं तो यह इसके लिए ही my NEP 2020 platform जो है इसको launch किया गया है और यह 1st April 2021 से 15th में 2021 तक जो है चालू रहने वाला है नीली मारानी माई मदर माई हीरो सिर्षक वाली पुस्तक किस ने जारी की तो फ्रेंट्स इसका भी मोचन किया है हमारे वाइस प्रेजिडेंट वैंके या नाइडू जी ने यह पुस्तक जो है लोकसभा मेंबर डॉक्टर अच्यूता समंता द्वारा लिखी गई है और यह इनकी मदर लेट मदर की जो है बायोग्रैफी है उन्हीं के नाम पर यह बुक भी है स्रीमती नेली मरानी सारवजनिक उद्ध्यम चेयन बोर्ड यानि पब्लिक एंटरप्राइजस सेलेक्शन बोर्ड पी एसबी के अध्यक्स के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन्स C मलिका स्री निवासन तो देखे ट्रेक्टर एंट फार्म एक्विप्मेंट लिमिटेट की चेयरमेन मलिका स्री निवासन को सारवजनिक उद्ध्यम चेयन बोर्ड यानि पी एसबी इसकी अध्यक्स के रूप में न्यूक्त किया गया है और यह पहली बार है जब किसी नीजी छेत्र से पी एसबी का परमुख न्यूक् करता है साथी इसमें फ्रेंट एक तो चेयर परसन होते हैं साथ इसमें तीन फुल टाइम मेंबर्स भी होते हैं वे कौन है एक तो शैलेस हैं एमके गुपता हैं और सेखर मितल हैं साथी आपको बता दें कि जो यह ट्रैक्टर्स एंड फार्म एक्विप्मेंट यानि टेफ करता है एक्सपोर्ट का काम भी करता है आगे बढ़ते हैं निमलिकित में से कौन अपने सभी निवासियों के लिए स्वास्ते बीमा परदान करने वाला पहला राज्य बन गया है तो फ्रेंट्स इसमें सही आंसर होगा ओप्शन भी राजस्थान राजस्थान बिकम्स फर् राजस्थान ने चिरंजीवी हेल्थ इंसुरेंस स्कीम के तहत राज्य में परतियक परिवार को पांच लाग रुपे सलाना हेल्थ इंसुरेंस प्रवाइट कराया है साथी आपको भी जानना चाहिए कि राजस्थान के गवर्ण है करलाज मेश्रा और कैपिटल है जैपू राजस्थान से जुड़े अगर हाली करंट अफेर्स की बात करें तो यहाँ पर उडान तरह यह समारो भी आयुजित किया गया कहां पर राजस्थान के धोलपूर डिस्टिक में साथी फ्रेंट्स इंडिया और यूएस द्वारा एक जोइंट प्लिट्री एक्ससाइज जि भिख्षुक मुक्त बनाने के लिए इसकेल ट्रेनिंग कैमपेंड भी लॉंच किया है साथी फ्रेंट राजस्थान के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले ले लेते हैं एक तो यह आपको पता होगा कि यह लाडजेस्ट इंडियन स्टेट है अगर एरिया वाई सम बात करें साथी यह पागिस्तान के पंजाब प्रांथ और सिंद प्रांथ से बॉर्डर शेर करता है अच्छे यहाँ पर जो हैं इंडस वैली सिविलाजेशन के जो अवशेश हैं कली बंगन और बाला थल यह यहाँ पर पाए जाते हैं दिलवाला टेंपल्स, माउंट आबू, केवल साथी आपको इभी जानना चाहिए कि सवाई मान सिंग इस्टेडियम यह जयपूर में है और बलक तुलाजेशन के लिए खान इस्टेडियम यह जोथपूर में है किस देज ने जानवरों के लिए दुनिया की पहली कोरोना वाइरस वैक्सीन पंजिकरत की है और आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी रशिया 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 रजिस्टर्स वर्ड्स फस्ट कोवीड-19 वैक्सीन और इस वैक्सीन का नाम है कार्णिवेक कोव रश्या के बारे में थोड़ी जानगारी ले लेते हैं जो आपके एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से काफी इंपोर्टेंट है देखिए रश्या जो एक टांस कॉंटिनेंटल कंट्री है यानि ऐसी कंट्री है जो दो महादीवों में इस्तित है एक तो यह इस्टन यूरोप में है थोड़ा सा पार्ट इसका और थोड़ा पार्ट इसका नदर्न एशिया में है ठीक है इसी तरह से एजिप्ट भी है साथी इसी तरह से टर्की भी है टर्की कुछ तर्की का कुछ भाग जो है यूरोप में है और कुछ एश तरिका में है रश्या की बात करें तो प्रेजडेंट है व्लादमीर पुतिन यहां के प्राइम मिनिस्टर है मिखाईल मिश्ष्ष्टीन करंसी है रश्यान रुबल कैपिटल है मौस्को और साथी फ्रेंड्स यह यहां की रश्या की लाड़ेस्ट न्यूज एजनसी है टी ए ताश इसको आप बोल सकते हैं तो इसी ने यह न्यूज ब्रेक की है कि जो है रश्या ने जो है वर्ल्ड की फर्स्ट कोरोना वाइरस वैक्सीन बनाई है एनिमल्स के लिए तो यह फ्रेंड्स पूछा जाता है एससी में तो पूछा भी जा चुका है यहां से कोश्चन साथ आपको यह जानना चाहिए कि क्रेमली अच्छा आपने कभी निउस पेपर में पढ़ा होगा या फिर आपने जो है टीवी में देखा होगा निउस चैनल्स पर कि ऐसे आता है कि क्रेमलीन की ओर से कहा गया है कि रश्या यह लॉंच करेगा या यह मिसाइल लॉंच है या फि तो काफी बड़े-बड़े कॉम्प्लेक्स यहां पर बनाए गए हैं तो यहीं से जो है जो राश्टपती के प्रेजिडेंट है अपना कारेभार भी देखते हैं और इनका रेजिडेंट्स भी यही है क्रेमलीन साथी लेक बैकाल, रिवर वोलगा और रिवर ओब यह तीनों रश्या में है और पूछ ली जाती है फ्रेंट्स एक्जाम में पेटियम मनी ने किस सहर में अपना नया प्रद्योगी की विकास और नवाचार केंद्र खोला है यानि टेकनलोजी डेवलप्मेंट एंड इनोवेशन सेंटर पेटियम मनी ने अपना कहां पर खोला है तो यह खोला है फ्रेंट्स इनोंने पूने में साथ यह आपको यह जानना चाहिए कि पेटियम मनी के सीओ है वरून श्रीथर हैटकॉर्डर से बेंगलूरू तो फैंट्स देखिए इस तरह के कुश्चन में अपने आप ही सेल्फ एक्स्पनेट्री होते हैं इसमें अगर हम आपको ज्यादा बताएंगे तो वह तो आपक जो है समय जाया करना होगा ठीक है तो केवल यह इसके लिए इंपोर्टेंट है कि पेटियम मनी ने अपना जो है नया टेकनोलोजी डेवलप्मेंट इनोवेशन सेंटर का लोंच किया है पूने में आगे बात करते हैं कौन सी कंपनी साइबर सुरक्सा फर्म MPN का अधिगरन करेगी यानि इसको एक्वााइर करेगी तो फ्रेंट यह करेगी विप्रो फ्रेंट एक काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है और खासकर की बैंकिंग एक्जाम में इस तरह के कोश्चन पूछ ली जाते हैं देखिए विप्रो जो है MPN यह एक ऐस्टेलिया बेस्ट जो है और कंपनी है यह और फ्रेंड्स इसकी जो डील हुई है वीप्रो इसको 117 मिलियन यूएस टोरर में खरे देगा यानि की 857 क्रोड रुपे में इसको खरीदने वाला है इससे पहले फ्रेंड्स वीप्रो जो है कैप को जो कि एक ग्लोबल मेनेजमेंट एंड टेक्नोलोजी कंस कंपणी कंपनी है इसको भी फ्रेंड्स खरीदने वाली है यह भी आप ही गोड़ Cities लंडन में है और अप यह यह ऑस्ट्रेलिया में यह हाँ है तर नहींकर आपको यह पर पता चल गही है रह। वीप्रो MPN को भी एक तो एक्वायर करेगा और कैपको को भी एक्वायर करेगा साथ यह आपको वीप्रो के बारे में जानना चाहिए कि इसके CEO है theory डेला पॉर्टे चेयर्मैन है रिशाद प्रेम जी और headquarter से बैंगलुरू में परदार मंत्री प्रदार मंत्री रोजगार सरजन कारेकरम यानि प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉइमेंट जनरेशन प्रोग्राम PMEGP को लागू करने के लिए नोडल एजनसी कौन है options आपके सामने है और correct answer होगा option B KVIC तो friends जो ये प्रदार मंत्री रोजगार सरजन कारेकरम है इसको implement जो करता है ये करता है KVIC तो ये इसलिए हाल ही में news में है क्योंकि इस जो ये कारेकरम है PMEGP तो friends इसके तहत KVIC ने जो है अब तक के सबसे ज़्यादा जो है लोगों को नोकरी प्रवाइड कराई है तो ये जानकरी दी है नितिन गड़करी ने और ये काफी चर्चा में है ये वाली news तो इसलिए आपके लिए काफी important भी है ठीक है friends अच्छा तो देखिए जो ये भी हमारा जो financial year जो end हुआ है 2020-21 का तो इसमें friends इन्होंने KVIC ने इस योजना के तहत PMEGP योजना के तहत 55320 जो है प्रवाइड कराई है ऐसा का आ गया है नितिन गड़करी के द्वारा साथी friends आपको ये आना चाहिए कि जो KVIC यानि खादी एंड विलेज इंडस्ट्री कमीशन ये जो है ये एक statutory body है यानि constitution में इसका कोई जिक्र नहीं है ठीक है अगर constitution में द्वाराय बनाई गई होती तो ये constitutional body होती ठीक है अब इसको जो है act द्वारा बनाए गया है इसलिए statutory body है तो किस act के द्वारा इसको बनाया गया है खादी एंड विलेज इंडस्ट्री कमीशन एक्ट ओफ 1956 के तहत इसको बनाया गया था और अप्रेल 1957 में जो है ये अस्तित्व में आई किस प्लान के तहत second five year प्लान के तहत ठीक है साथी आपको ये जानना चाहिए कि ये जो है ministry of micro small and medium enterprises के तह के वी आईसी जो है ITBP को कोटन खादी दरी जो है ये प्रवाइट कराएगी नेम लिखित में से कौन सी पहल यानि इनिशियेटिव ट्राइफट से सम्मंदित है या फिर है तो इसका मतलब होता है कि अगर नहीं आपर एक option ही सही है तो तब आप इसको पढ़ेंगे इस ठी अबो तब यहां पर पढ़ा जाता है और ठीक है तब इस नहीं पढ़ा जाता है तब पढ़ा जाता है विच ओफ फॉलोइंग इनिशियेटिव और रिलेटेट टू ठीक है तो इस तरह से कौश्चन बनाने की एक आर्ट होती है अच्छा तो यहां पर देखिए इसमें सही आंसर होगा option D all of the above वंधन विकास योजना be a friend of tribes इंडिया be the brand ambassador of tribes इंडिया तो फ्रेंड्स यह तीनों ही इनिशियेटिव ट्राइफेट द्वारा शुरू किये गए हैं और हाल ही में जो चड़चा में रहे हैं वो रहे हैं B और C ट्राइफेट लॉंच इस बीद ब्रेंड an ambassador of tribes इंडिया and be a friend of tribes इंडिया contest तो फ्रेंड्स इन जो यह ट्राइफेट ने जो यह दो competition लॉंच किये हैं ठीक है दोनों के आपको नाम भी बता दिये हैं तो इन competition का अधिवासियों के लिए आधिवासियों का जो सिल्फ है संस्कृति होए और जीवन से लिए उनको देखिए इसके तहत मान लीजिए आपने कोई भी tribal product खरीदा है जो tribal द्वारा प्रोड्यूस किया गया है तो आपने किस व्यक्ति से उसको खरीदा है उसके बारे में आपको जो है एक एक limited time में आपको वीडियो मना कर उसमें बताना है और उसी इसाप से जो है आपको आवा लांची गई थी और यह ministry of tribal affairs and trifet का एक initiative है साथी friends आपको यह भी जानना चाहिए कि trifet ने जो है ministry of micro small and medium enterprises के साथ मिलकर tech for tribal scheme यह भी launch किया था मार्च 2020 में तो friends आपर चार आपके initiative हो गए है जो trifet द्वारा शुरू किये गए हैं तो पूछ ले जाते हैं एक्जाम में इसलिए आप इनको याद रखिएगा साथी friends हाल ही में वन धन विकास योजना के तहत मनीपूर जो है model state बनकर आया है यानि कि सबसे अच्छा कारे जो है मनीपूर ने किया है वन धन विकास योजना के तहत वन धन नामसी पता चल रहा है कि वन का धन या वन से धन क्या मिल सकता है जो वन से हमें जो minor produce मिलते हैं जिनके तहत जो tribal होते हैं जैसे bamboo से अलग अलग तरह के product बनाते हैं ठीक है और आप यह लोग जो है शहद बनाते हैं ठीक है तो इस तरह के जो शहद मतलब शहद की अपनी उसको अच्छे से pack वगएरा करके फिर बेचते हैं ठीक है तो सहद को निकालते हैं ना तो इस तरह क जो है इनको एक market प्रोवाइट कराती है ठीक है और इनको training देती है जो ट्राइवल पीपल है इनको training देती है तो फ्रेंड्स ट्राइफट जो है इसकी स्थाबना अगस्त 1987 में 1987 में हुई थी किसके तहत अंडर दी मल्टी स्टेट कोपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1984 फ्रें फुरा dedication के साथ आप वीडियो को देखा कीजिए तब ही आप इसका full benefit ले सकते है ठीक है फ्रेंड्स अच्छा ट्राइफट की बात करें तो यह ministry of tribal affairs के अंतरगत काले करती है और tribal affairs मिनिस्टर कोन है अरजुन मुंड़ा साथी friends हाली में trifet ने कहा है कि यह मध्यपरदेश में 5 trifood parks establish करेगी तो friends यह हमने mcqs के तोर पर भी एक question बनाया था जब यह news आई थी ठीक है कि कि किस state में trifet जो है 5 trifood parks establish करेगी तो answer होगा इसमें मध्यपरदेश आगे बढ़ते हैं मुहमद बजूम किस देश के नए राष्टपती बने है तो friends इसका सही answer होगा option A नाईजर तो friends इन्होंने जो है महमदव एशोफोव ठीक है इनको जो है succeed किया है पहले यह थे तो अब बन गए है मुहमद बजूम साथ यह आपको यह भी जानना चाहिए friends कि नाईजर जो है यह वाइड का पॉरिस्ट नेशन है according तो यूनाइटेड नेशन डेवलप्मेंट रैंकिंग नाईजर की अगर बात करें तो इसी कैपिटल है नियामे और करंसी है वेस्ट एफ्रिकन सी एफ़ फ्रेंक यह है नाईजर ही हाँ पर लैंड लोग कंट्री है बीपी कानूंगो निमलिकित में से किस बैंक से सेवा निवृत हुए है यानि रिटायर हुए है तो ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए आर बी आई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तो फ्रेंट्स यह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डिप् समाला था और अप्रेल 2020 में रिटायर होने वाल थे लेकिन इनको एक साल का एक्स्टेंसर दिया गया था तो अब मौझूता टाइम में अदर डिप्टी गवर्नर्स कौन-कौन है महेश कुमार जैन एमडी पात्रा और राजिश्वर राओ और सक्तिका अंदास जो है हमारे अंतराष्टे खदान जागरुकता दिवस किस दिन मनाया जाता है इंटरनेश्टन माइन अवेर्नेस टे इस सेलिबरेटेड ओन विच डे तो फ्रेंस इसका सही आंसर होगा ओप्शन डी फॉर्ट ऑफ अप्रेल और फ्रेंस इसका थीम रहा है इस बार प्रिजर्वरेंस प पेमेंट्स ट्रांजेक्शन दोजार 20 2020 तो यह मिटाए प्रेंड्स इंडिया को देखिए ए से आई वर्डवाइट जो कि यूके बेस्ट पेमेंट सिस्टम कमपनी है इसने एक रिपोर्ट जारी की है इसमें इसने एक आये कि जो भी ओनलाइन ट्रेंजेक्शन होए 2020 में इ इसे नमबर पर आता है साउथ कोरिया हाल ही में करनाटक उच्छे नियालय ने ओपरेशन कमल मामले में निम्डेकित में से किसके खिलाफ जांच की अनुमती दी है ओप्शन साफ के सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन बी बीएस येदु रप्पा तो फ्रेंट जो बीएस येदु रप्पा हैं ये करनाटक के मोजुदा टाइम में मुख्य मंत्री हैं और ओपरेशन कमल के तहत इनकी अब जांच की जाएगी देखे मामला ये है दो तरह से मामले हैं देखे 2008 में ये दूरप्पा को बहुत पाने के लिए कुछ उनकी जुरुथी MLS की जुरुथी तो क्या हुआ ओपोजिशन पार्टी से कुछ MLS इनकी पार्टी में बीजेपी में स्वीच कर गए ठीक है तो अब ऐसे कैसे कर गए ठीक है तो आब ये कहा जा रहा है कि दूस और JDS की, लेकिन 2019 में क्या हुआ, Congress और JDS के कुछ MLA, BJP में स्वीच कर गए, तो फिर कैसे स्वीच कर गए, ठीक है, तो वो भी क्या था, Operation Kamal के तहत किया गया था, तो अब इनकी जांच की जारी है, कि क्या इसमें, B.S. इदरप्पा ने जो है, illegal तरीके से, उन MLA's को अपनी तरीके से, अपनी ओर लाने का ये एक मिशन रहा है, और इसमें, जो है, जो, अमिशा का भी नाम, इसमें, यहां पर लेते हुए, सुना गया है, उस, जो, इनकी एक, जो, ऑडियो लीक हुई है, उसमें, आगे बात करते हैं, निमली कितमे से, किसने, Nesco, यानि, North Eastern Electricity Supply Company of Od जिसा के प्रबंधन और संचालन को संबाला है, यानि, उसके मैनेजमेंट और ओपरेशन को जो है, इन्होंने, अब जो है, अपने, अपने उपर ले लिया है, रिस्पोंसिबिटी ले ली है, तो यह लिए है, फ्रेंट्स, टाटा पावर ने, तो फ्रेंट्स देखिए, प पर यह रिस्पोंसिबिल्टी आ गई है, नेसको के संचालन के लिए, निमलिकित में से किसने भारत में, टीवी प्लस सेवा शुरू की है, टीवी प्लस सर्विस किसने लौंच की है, तो यह है फ्रेंट्स, सैमसंग ने, तो वही है फ्रेंट्स इसमें भी, कि फ्री साउथ कोरिया में है, यह भी आपको जानना चाहिए, एसलिए इंपोर्टेंट है, ध्यान से आप लोग सुनेगा, तो यानि वर्ड हेल्थ और्गनाईजेशन के डिरेक्टर जनरल टेड्रोस अधनोम ने, स्वीडन के पूर्व प्राइम मिनिस्टर एंड फोरेन मिनिस्टर काल बिट को ACT एक्सेलरेटर के स्पेशल एन्वाइ यानि विसेश दूद के रूप में न्यूक्त किया है, जान लेते हैं फ्रेंड्स की ACT एक्सेलरेटर क्या है, इंपोर्डन टॉपिक है, देखें, ACT का मत सथ COVID-19 के टेस्ट, इलाज और वैक्सीन के उत्पादर में तेजी लाना है, और इसकी वैक्सीन को लोगों तक उचित रूप से पहुचाना है, तो इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया था, अप्रेल 2020 में, डिरेक्टर जनर और वर्ड हैल्थ और्गनाजेशन, फ्रांस के प्रेजिडेंट के द्वारा, और यूरोपियन कमिशन के प्रेजिडेंट के द्वारा, साथी बिल एंड मैलिंडा गेट्स फाउंडेशन के द्वारा, साथी आप कोई भी जानना चाहिए, कि जो ये ACT एक्सेलेटर है, इसके चार इस्तंब है, चार इस्तंबों पर ये आ महसूस करना, जैसे आप कहना चाहते हैं कि मैं म्यूजिक सुनने के बाद तनाव मुक्तिया, फिर बहतर महसूस करता हूँ, तो आप इसको इंगलिस में इस तरह से यूज करेंगे, I find listening to music very theoretic, ठीकर फ्रेंट, आगे बढ़ते हैं, किस देश के चात्रों को भारत सरकार से मुक्ती जोधा स्कोलर्शिप, जान लेते हैं इसके बारे में, देखे, बंगलादेश के लिबरेशन वार में, जो भी लोग सामिल हुए, ठीक है जो वार फाइटर्स रहे इसमें, तो उनकी जो आने वाली पीडी है, तो उनमें से कुछ 2000 लोगों को मुक्ती जोधा स्कोलर नरेंदर मोदी, बंगलादेश के दोरे से आप वापस आए हैं, ठीक है, तो इसमें क्या रहा है, जल्दी से उसको रिकैप करेंगे, पहले तो आप ये जान लीजे कि बंगलादेश जो है, अपनी आजादी का, गोल्डन जुबिली मना रहा है, यानि 50 वर्स पूरे इसको ह पहमान, तो इनकी जो है ये बर्थ सेंटिनरी भी मना रहे हैं, सेंटिनरी का मतलब होता है, 100 वर्स इनको हो गए है, तो इनका जर्म 17 मार्च 1920 को हुआ है, ठीक है, तो अब पिछले साल 2020 को, जो है इनके 100 साल हो गए थे, इनकी बर्थ एनिवर्सरी को, तो बंगलादेश जो पिएम सेख हसीना ने मिथाली एक्सप्रेस पैसेंजर ट्रेन इसको लॉंच किया है, पैसेंजर ट्रेन है, ये मिथाली ढाका और नियू जलपाई गुरी के बीच में, साथिया आपको ये जानना चाहिए, कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने, जो बगबंदु शेक हैं, तो इनकी ग्रेव, यानि इनका मकबरा, ठीक है, इसको भी इनोंने विजिट किया है, और ऐसा करने वाले ये भारत के पहले प्रधान मंत्री बन गए है, कहां पर है इनका मकबरा, तुंगी पारा में, साथ ही आपको ये जानना चाहिए, कि प्रधान मंत्री नरेंद्र यानि प्लांट किस राज्य में इस्थापित किया गया है, आप्शन्स आपके सामने हैं, और करेक्ट आंसर होगा, आप्शन B, राजस्थान, तो फ्रेंट्स, देश का पहला, क्रिशी आधारीत, सोलर पावर संयंत्र यानि प्लांट, परधान मंत्री किशान, उर्जा सुर पादन किया जा सकेगा, तो यहां पर आपके लिए कुसुम, इसकी फुल फॉर्म याद रखने आपको जरूरी है, किसान, उर्जा, सुरक्षा, एवं उत्थान, महा, भियान, राजस्थान के बारे में कर हम जानकारी लें, तो यहां के सीय में असोग गैलोत, कवर्नर है, क चार-पाँच करंट अफेर्स हमारे पास हो जाएंगे, फिर से हम दुबारा रिवाइस करेंगे, आगे बढ़ते हैं, राधेशाम खेम का, जिनका हाली में निधन हो गया, वे किस पब्लिशर के अध्यक्स थे, यानि किस प्रकासक के जो हैं यह अध्यक्स थे, तो उप्च प्रकान मंत्री या फिर वाइस प्रेजिडेंट, यह सब अपना दुख प्रकट करते हैं, तो इस तरह के जो होते हैं, आपके एक्जाम पॉइंट ऑफ यू से काफी इंपोर्टेंट हो जाते हैं, इस तरह के, तो देखिए, जो राधेशाम खेम का है, यह गीता प्रेस के प्रेजिडेंट रहे थे, ठीक है, और आपको जानना चाहिए कि गीता प्रेस, यह वर्ड की लार्जेस्ट पब्लिचर है, हिंदू रिलिजियस टेक्स्ट की, और गोरखपूर उत्तरपरदेश में यह लोकेटिड है, इसको 1923 में जया दयाल गोयन का और घंस्याम दास चल है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन D, इन्वार्मेंट मिनिस्टर थे, परदान मंत्री नरेंदर मोधी कंडोल्स, डिमाइस ऑफ इंडियास फर्स्ट इन्वार्मेंट मिनिस्टर दिगविजे सिंग जला, ठीक है फ्रेंड्स, अच्छा, और यह जो है, गुजरात के वा इन्वार्मेंट मिनिस्टर रहे हैं, 1982-1984 तक, निमलिकित में से किसने, गाउं एवं, डिजिटल कनेक्ट मुहीम, जिसका नाम है संकल्ब से सिध्धी, इसको लांच किया है, तो यह लांच किया है, फ्रेंड्स, ट्राइफेड ने, यानि ट्राइबल कोपरेटिव इन्डिया ने, तो फ्रेंड्स, इसका मकसद यह है, कि जो वन धन विकास केंद्र हैं, तो इनको जो है, गाउं में एक्टिवेट करना, यानि सुचारू रूप से इनको चलाना, अच्छा, अगर हम ट्राइफेड के जुड़े, प्रोग्राम की बात करें, ट्राइफेड से स्केम, जिसे ट्राइफेड जो है, मिनिस्ट्री ओफ MSME के सहयोग से चला रही है, साथी ट्राइफूड, और हाली में ट्राइफेड ने दो कॉम्पटिशन भी लौंच किया है, जिनके नाम है, बी दा ब्रेंड अमबैस्टर ओफ ट्राइफेड इंडिया, और बी ओफ्रें एट विच प्लेस, तो उप्शन्स आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, उप्शन डी, दाराशिको लाइब्रेरी, तो देखें, जो ये पार्टिशन म्योजम बनेगा, तो अमरिस्टर में भी पार्टिशन म्योजम है, तो उसी का एक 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 स्टेंशन आप कह सकते है उसी का एक दूसरा रूप कह सकते हैं, ये खुलेगा दाराशिको लाइब्रेरी, जो की पुरानी दिल्ली के मोरी गेट पर इस्तित है ये बिल्डिंग, साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि दाराशिको कौन थे, दाराशिको सहाजांके एल्डेस्ट सं थे, यानि सबसे ब बनाएगा, आगे बढ़ते हैं, इस पत्त पर, बात करें फ्रेंट्स, अगर हम ONGC की, तो ये महारतने कमपनी है, और ये इंडिया की लार्जेस्ट क्रूड ओयल एंड नैचुरल गैस कमपनी है, साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कोर्परेशन लिमिटेड यानि HPCL और मंग पेट्रोलोर, रिफाइंडी और पेट्रो केमिकल लिमिटेड, MRPL, ये दोनों ही ONGC की सब्सेटरी कमपनी हैं, साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि क्रूड ओयल क्या होता है, क्रूड ओयल एक रो मैटेरियल होता है जिसको की ओयल कमपनी यूज करती है, किसले यूज करती हैं ताकि पेट्रोलियम प्रोडक्स बनाए सकें, पेट्रोलियम प्रोडक्स क्या होते हैं, पेट्रोल, डीजल, केरसीन, नैप्था, और कुकिंग गैस, LPG, आगे बढ़ते हैं, नासा के खगोल विदो यानि एस्ट्रोनोमर्स ने हाली में पहली बार किस ग्रह से एक्सरे उत्सरजन का पता लगाया है, ओप्शन सापके सामने हैं, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन सी, यूरेनस, तो यूरेनस जिसे की अरुण ग्रह भी बोलते हैं, तो नासा के जो एस्ट्रोनोमर्स हैं, इन्होंने जो है, एक्सरे का उत्सरजन, जो है, यूरेनस से खोजा ह किसके तुरू चैंद्रा एक्सरे अब्जरवेट्री को यूज करके, साथिया आपको यह जानना चाहिए, यूरेनस के बारे में अगर हम जानका दिलें, तो फ्रेंड्स, अगर हम सन से इसकी बात करें, तो साथवे नंबर का यह प्लैनेट होता है, और ग्रिनिश कलर का यह होता है, इसको आइस जाइंट भी कहते हैं, और विलियम हैर्षेल के द्वारा इसको खोजा गया था, साथिया आपको यह जानना चाहिए, कि इसको साइडवेज प्लैनेट बोलते हैं, क्योंकि यह अपनी साइट पर रोटेट करता है, ठीक है, और यह जो है, इसकी जो डाय स्पेर और अलेक्स जेंडर पॉप, इनकी जितने भी नोवल हैं, तो उसमें जो जो करेक्टर रहे हैं, उनके नाम पर रखा गया है, साथी यूरेंस की 30 जो हैं, रिंग्स हैं, जो अभी तक ग्यात हैं, और वोयजर 2, यह अब तक का इकलोता ऐसा स्पेस क्राफ्ट है, जो ठीक है, और इस बार 2021 में यह 58th एडिशन रहा है, साथी आपको यह भी जानना चाहिए, कि पहली बार 5 अप्रेल 1919 के दिन, सिंधिया स्टीम नैविगेशन कंपनी लिमिटेट का पहला स्टीम शिप SS लोयल्टी, जो है मुंबई से लेंडन की पहली समुद्रियातरा के लिए इंटरनेशनल वाटर एरिया में उतारा गया था, तो इसी उपलक्स में 5 अप्रेल को जो है, 5 अप्रेल 1964 को नेशनल मैरी टाइम डे बनाने का संकल्प लिया गया और तब से इसको मनाया जा रहा है, इसका जो भी थीम होगा फ्रेंड्स हम नेक्स्ट सेसेन में देख लेंग सामने हैं, और वर्ड मेरी टाइम डे। यह कब मनाया जाता है, ये friends, हर साल सितंबर महीने में जो लास्ट थरस्ट आता है, उस दिन मनाया जाता है वर्ड मेरी टाइम डे, तो friends, तीनों एक जैसे देज हैं, तो यहां पर सात में आपके लिए लिख दे गई हैं, इनको आप नोट कर लीजेगा आगे बढ़ते हैं मियामी ओपन 2021 किसने जीता है ओप्शन सापके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन सी एसले बार्टी तो यहाँ पर बात हो रही है टैनिस की एसले बार्टी जो है यह आस्ट्रेलिया कि टैनिस प्लेयर है और इन्होंने मियामी ओपन 2021 जीत लिया है यह यूएस में हुआ है और इन्होंने किसे हरा है बियांका एंड्रे स्कू को जो की कैनाडा की है और यह जो है चोट के विज़े से रिटायर हो गई थी तो इसलिए इन्हीं को विनर जो है इनको बनाया गया है और बार्टी जो है यह नंबर वन प्लेयर है फ्रेंट्स यह भी आपको जानना चाहिए टैनिस की हाली में रूसी वग्यानिकों ने बैकाल जील के पानी में बैकाल जीवीडी नामक एक अंडर वाटर न्यूट्रिनो टैलिसकोप लूंज किया है आपको बताना है की बैकाल जील यह कहां पर इस्तित है तो फ्रेंट्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए रुप्शन ए रशिया तो फ्रेंट्स जो यह बैकाल जील है ये रशिया के Siberia region में इस्तित है और ये वर्ड की deepest lake है बात करेंगर question की तो रशिया के scientist ने जो है वर्ड का biggest underwater neutrino telescope जिसका राम है बैकाल जीवीडी ठीक है इसको जो है लेक बैकाल के पानी में जो है उतारा है अच्छा आपको ये भी जानना चाहिए कि neutrino का मतलब क्या है है पर इसमें electric charge नहीं होता है और इसका जो मास होता है वो भी काफी small होता है कभी कभी even zero भी हो सकता है और ये जो है electronic magnetic field के द्वारा बिल्कुल unaffected रहते हैं ठीक है अच्छा अगर हम बात करें बैकाल जीवीडी की तो friends ये जो है तीन गिने चुने largest neutrino detectors में से एक है बाकी के दो है ice cube और तीसरा है enters हाली में UNDP India और spices board of India ने blockchain संचालित परणाली के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं आपको बताना है कि spices board ये कहां पर इस्थित है options आपके सामने हैं और correct answer है option A kochi तो देखिए इस तरह से आपर दो question आपके cover हो गए हैं एक तो यही क कि UNDP India ने spices board of India के साथ एक MOU sign किया है दूसरा ये कि spices board ये कहां पर इस्थित है तो ये कोची के रिला में इस्थित है कोशन के बारे में देख लेते हैं तो ministry of commerce and industry के अंडर कारे करने वाली spices board of India और UNDP इंडिया के accelerator lab ने व्यापार में पारदरशिता लाने की खातिर भारतिये मसालों के लिए blockchain आधारित traceability interface विक्सित करने के लिए एक सहमती ग्यापन पर हस्ताक्षिर किये हैं साथी friends आपको यह बता दें कि भारत जो है यह दुनिया में मसालों का सबसे बड़ा निरियातक उत्पादक और उब्भोगता है friends अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ यह आपके exam point of view से काफी important है इसलिए आप इनको note down जरूर कर लिजेगा देखिए ministry of commerce and industry के जो department of commerce है तो इसके तहत 5 इस तरह के boards आते हैं जैसे spices board इंडिया है इसी तरह के 5 boards आते हैं और इन सभी के headquarters यानि यह कहां पर हिस्तित हैं तो यह आपके लिए जानना काफी जरूरी है देखिए spices board जैसा ही question बता दिया कोची केरल में है rubber board यह कोटायाम केरला में है tea board यह कोलकाता वेस्ट बैंगॉल में है coffee board यह बैंगलूरू करनाटक में है और tobacco board यह गुंटूर अंद्रपरदेश में है यहां से friends question पूछ ले जाते हैं और कई बार अलग-अलग exam में इनके headquarters पूछे गए हैं कि इनकी location क्या है कहां पर यह इस्तित हैं आगे बढ़ते हैं अटल innovation mission यानी एम कि नए mission निदेशक के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है who has been appointed as the new mission director for अटल innovation mission ओप्शन्स आपके सामने है और correct answer होगा ओप्शन बी चिंतन वैशनव तो फ्रेंट्स चिंतन वैशनव इनको अटल innovation mission का new mission director न्यूक्त किया गया है आपको बता दें कि अटल innovation mission तो इसके संचारन की जिम्मेदारी नीती आयोग की है और जो यह डॉक्टर चिंतन वैशनव है यह रामनाथन रमनन इनको replace करेंगे ठीक है और जो यह डॉक्टर वै रहते हैं और अब यह जो है इस अटल innovation mission की जिम्मेदारी समालने के लिए यहाँ पर आएंगे फ्रेंड्स आपको बता देंगे देखिए दो टर्म आपको confusing करती होंगी और यह काफी चर्चा में भी रहता है आपके लिए जानना जुरूरी है एक तो अटल innovation mission दूसरा अटल टिंकरिंग लेप्स ठीक है देखिए अटल innovation mission का उद्देश जो है economy के different sectors में innovation लाना है इसके लिए नई holograms policies develop करना है साथ है अगर हम अटर्ल टिंकरिंग लेप्स की बात करें तो देखिए यह इस तरह की लेप्स जो है स्कूल में जो है खोली जा रही है क्यों ताकि जो बच्चे हैं उनके अंदर creativity, curiosity और imagination इस तरह का जो है इस तरह की आदत इस तरह के जो है विचार develop हो सके तो इसी में एक तर्म आती है STEM यानि science, technology, engineering and maths तो इन जो भी यह चारों के चारों सब्जेक्ट्स हैं या फिर आप जो यह theme कह सकते हैं तो इन से related बच्चों के अंदर एक curiosity बने कुछ नया करने की जो है एक एक तरह की जो है वो एक इसमें एक कुछ नया करने की कोशिश करें ठीक है ट्राइ करें STEM के अंदर science, technology, engineering and maths के तहत तो इसी के लिए अटल टिंकरिंग लैप्स यहां पर खोली जा रही है स्कूल में तो इसके तहत इने 3D printers प्रोवाइड कराय जाते हैं सेंसर प्रोवाइड कराय जाते हैं और भी कई तरह के equipment यहां पर पहली भारतिय कमेंटेटर थी तो फ्रेंट्स इसका सही आंसर होगा option B cricket तो चंद्रा नाइडू इनका हाली में निदन हो गया है और यह इंडिया की पहली female cricket कमेंटेटर रही है और यह जो है महान क्रिकेटर C के नाइडू इनकी डॉटर थी अठावनवे राष्ट्य समुद्री दिवस यानि National Maritime Day 2021 का वीशे क्या रहा है इसका theme क्या रहा है तो फ्रेंट्स इसका theme रहा है sustainable shipping beyond COVID-19 तो यह दिन आपको मैंने बता दिया था कि यह National Maritime Day जो है पांच अप्रेल को मनाया जाता है और इस पार यह 58th edition इसका रहा है और यह कि इसने बनाया जाता है कि पहली बार 5 अप्रेल 1919 के दिन सिंधिया Steam Navigation Company Limited का पहला Steam Ship SS loyalty मुंबई से लंदन की पहली समुद्री यात्रा के लिए International Water Area में उतरा गया था और 5 अप्रेल 1964 से प्रतिवर्स यह दिन मनाया जाता है थी मैंने आपको बता दिया Sustainable Shipping Beyond COVID-19 यानि COVID-19 से आगे सतत 9 परिवहन साथ ही आपको भी बता दे कि Minister of State for Ports, Shipping and Water Ways यह है मांसुक मांडविये इनके पास है यह भी भाग कौन सा देश समुद्री अभ्यास लाप एरास का नेत्रत कर रहा है जिसमें भारतिय नोशेन भी भाग ले रही है और करेक्ट आंसर होगा option C France तो फ्रेंड जो यह अभ्यास है ला पैर तो इसको जो है फ्रेंच नेवी यह इसका नेत्रत कर रही है यह इसको लेट कर रही है यह exercise कहां पर हो रही है Eastern Indian Ocean पूछा जाथ है कि यह किस समुद्र में यह किस रीजन में यह एकसराइज की गई है तो यह आप जरूर दिहान रखेंगा इस्टरन इंडियन ओशन डिजन में यह अभ्यास चल रहा है और इसमें इंडियन नेवी शिप आई-एने सट्पुड़ा और इन्स किलतान इन दोनों कि इंडियां एचीवर्स आवर्ड से किसे सम्मानित किया गया है ऑप्शन साब के सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए जसपाल farming ढों डालाइन पढ़ा यूट्ящ पर और सिविल इंजिनेरिंग जो है सिविल इंज्एनिन्ग के में पढ़ाते हैं और इन्होंने कई बच्चों को इनसे फायदा भी हुआ है ठीक है टॉफ फैगल्टी माने जाते हैं तो इनको इंडियन एचीवर्स अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है साथ ही ने इंडिया बुक ओफ रिकोर्ड के तहत मैक्सिमुम यूपी एस सी क्वालि प्रदानमंतरी पेज ट्रिब्यूट्स टु बाबु जग जीवन राम और इस जैनती तो फ्रेंट्स इनकी जैनती मनाई गई है पाच अप्रेल को तो इसलिए कोश्चन हैं पड़ लिया गया है इनके बारे में जान लेते हैं बाबु जग जीवन राम जी के बारे में 1946 में जब जवार्डाल नेरू के नेतरुत में इंटरिम गवर्मेंट बनी थी तब यह उसमें लेबर मिनिस्टर थे साथ यह आपको बता दें कि इंडो पाक वार ओफ 1971 के टाइम पर यह भारत के डिफेंस मिनिस्टर भी रहे हैं और यह मुरार जी देशाई जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके कारेकाले में यह डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया भी रह चुके हैं 1977 से 79 के बीच में साथ यह आपको भी जानना चाहिए कि 1981 मिनों ने एक कॉंग्रेस जे इस नाम से पार्टी बनाई थी ठीक है और कॉंग्रेस जग जीवन नाम से पार्टी बनाई थी साथ यह आपको भी जानना चाहिए जैसे कि राजगाट जो है महत्मा गांदी का मेमोरियल है इसी तरह से इनका मेमोरियल भी है वहीं पर यह ठीक है पास में समता इस्थल ठीक है जिसे बोलते हैं प्लेस ओफ इक्वैलिटी तो इस तरह की कोशन इससी बागेरा में पूछे जाते हैं एक्जाम में समता इस्थल किसका मेमोरियल है तो आंसर होगा बावु जग जीवन ड्राम का अच्छा इमर्जंसी के टाइम में इंद्रा गांधी के साथ थे लेकिन उसके एक दो साल बाद फिर इन्होंने उस पार्टी से इस्तिफा दे था तो यहां पर एक काफी काफी एक एक रोमांचक बात भी है देखिए क्या हुआ कि जब इन्होंने इंद्रा गांधी की सरकार से इस्तिफा दे दिया तब यह जो है ओपोजेशन की रैली को संबोधित करने वाले थे तो जिससे उस रैली में ज्यादा लोग ना जा पाए तो डिडी नेस्टन ने क्या किया उस वक्त काफी उस वक्त क्या आज भी एक काफी ब्लोगबस्टर मोवी रही है बोबी तो फ्रेंड्स बोबी मोवी जो है डिडी ने ब्रोडकास्ट कर दी ठीक है क्यों कर दी ताकि लोग जो है उस मोवी को देख ले अब यह तो इतना प लोग ना जा सकें, क्राउड ना जा सकें, लेगन फ्रेंड्स, इनकी फैन फोलोइंग इतनी थी, लोग इन से इतने जुड़े हुए थे, कि भारी संख्या में यहाँ पर लोग इकठा हुए, और फिर अगले दिन जो है, नियूस पेपर में हैडलाइन भी बनी, कि बाबू ब इस तरह की, गटनाय पहले भी हुआ करती थी, और आज भी हुआ करती है, और आगे भी होती रहेंगी, ठीक है, यह सब चलता रहता है, पॉलिटिक्स में, आगे पढ़ते हैं, छोटी बचत योजनाओं में, किस राज्य का योगदान सबसे अधिक है, विच स्टेट कॉंट सेच पेंगवन, देखें, श्मॉल सेवग्स सकीम क्या वेगाया है, पी-पी-फ हो गया, पब्लिक प्रोविदेंट फंड, ए-पी-फ हो गया, ए-प्प्लोई प्रोविदेंट फंड, पाफी-फेंट, सी-जर्टी ञा, सेविगस स्कीम, एन-स्पी हो गया, नेश्चल सेव पर यह question हमने बनाया है collated, collated का मतलब होता है information को collect करना, ठीक है उसको proper तरीके से assemble करना या फिर compare करना उस data को किसी दूसरे data के साथ ठीक है, तो इसको बोलते है collate तो देखिए, इसमें क्या कहा गया है कि West Bengal, जो है small saving scheme के तहरे सबसे यादा amount collect करता है तीसरे पर है महराष्ट और चोथे नंबर पर है गुजरात, साथी फ्रेंट्स ये report देखिए, कोई ऐसी वैसी ही किसी ने report जारी नहीं की है, ये National Savings Institute ने report जारी की है जो की Department of Economic Affairs के अंतरगत एक संस्थान है ठीक है, तो एक question आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है, साथी आपको बता दे कि Small Savings Scheme फ्रेंट्स ये क्या होती है, ये लोंग टर्म funds होते है, गॉर्मेंट के लिए ठीक है, इसमें क्या होता है, लोक इन period होता है, यानि लोक इन period का मतलब क्या हो गया, आप Small Savings Scheme में जब invest करते हैं, तो एक time period होता है, ठीक है, उसी के बाद आप अपना investment जो है, विड्रो कर सकते हैं, तो अब उसमें money जो है, काफी कठी हो जाती है, तो उसका use क्या होता है Government अपना, जो fiscal deficit है, उसको finance करने के लिए उसको जो gap है, उसको कम करने के लिए use करता है, fiscal deficit मतलब, कि government का revenue है, वो तो कम है, लेकि expenditure, जो उसका खर्च है, वो जादा है ठीक है, तो इसके लिए government जो है, in small savings scheme के तहट, जो fund होता है, उसको use करती है, आगे बढ़ते हैं किस संस्थान ने word in 2030 certification report जारी की है, तो options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D UNESCO, तो UNESCO यानि United Nations Educational Scientific and Cultural Organization इसने the word in 2030 survey report जारी की है, तो इसमें इनोंने कई लोगों से जो है, अलग-अलग उनसे अपने, उनके मत जानने चाहे हैं, तो इसमें इस report में इनोंने का है कि जो सबसे बड़ा challenge है, most selected challenge जो है, जो चुना गया है वो है climate change और biodiversity loss और साथ ही नोंने ये बताया है कि इन सभी जो भी challenges है हमारे सामने इन सभी का अगर एक solution जो लोगों ने बताया है, वो solution बताया है education, ठीक है, तो सही है, education होनी चाहिए, इन सभी climate change के बारे में, अगर आप educated है तो इस से निप्टा जा सकता है ठीक है, loss of biodiversity ठीक है, तो ये इसके लिए भी आपके लिए education काफी जरूरी है आगे बढ़ते हैं UNESCO की बात करें, तो headquarters Paris, France में है, और इसके director general है, Audrey और जूले अंतराष्टे, अंतरात्मा दिवस, यानि International Day of Conscience ये किस दिन मनाया जाता है, तो ये फ्रेंट्स पाँच अपरेल को मनाया जाता है और इस बारिस का theme रह है promoting peace and love throughout the world बारतिय रेलवे ने वित्य वर्स 2021 में सबसे अधिक route विद्यूती किरण हासिल किया है, यानि routes का electrification किया है यह 2019-20 में हासिल विद्यूती करण की तुलना में कितने परतिशत अधिक है तो फ्रेंट्स ये 37 परतिशत अधिक है तो देखिए रेलवे मिनिस्ट्री की और से खागया है कि 2020-21 जो financial air है इसमें हमने 6015 route किलोमेटर का electrification किया है जो कि 2019-20 की तुलना में 37 परतिशत ज्यादा है साथे आपको यह जानना चाहिए कि Indian Railways का target है कि इसके जितने भी tracks है उन्हें fully electrify किया जाएगा कब तक December 2030 तक तो इस तरह कि target आपके exam point of view से काफी important रहते हैं साथे आपको यह भी जानना चाहिए कि Western Center Railway यह हाल ही में पहला जो है fully electrified railway zone बन गया है इसे हमने MCQ format में भी discuss किया था है ना आप लोग को याद होगा तो यहां से आप revise भी कर लिजेगा इसको वजोसा उस्मानी किस देश की राष्टपती बनी है options आपके सामने है और correct answer होगा option B कोसोव तो कोसोव की राष्टपती बनी है और उन्हें किसे replace किया है हासीम ताची को और friends यह कोसोव की second female president है साथी आपको बता दें कि कोसोव ने 2008 में सर्विया से खुद को स्वतंत्र गोसित कर लिया था तो यह है कोसोव यह है सर्विया साथी कोसोव की अगर बात करें तो capital है परिस्टीना और currency है यूरो निम्ली किते में से किस ने नोशैनिक पोतो को मिसाइल हमलों से बचाने के लिए आधुनिक चैफ प्रद्योगी की विक्सित की है काफी important question है और इसका सही answer होगा option C DRDO Defense Research and Development Organization तो friends DRDO ने advanced चैफ टेकनलोजी इसको विक्सित किया है ताकि जो नेवल शिप्स हैं उनको एनिमी मिसाइल अटेक से बचाया जा सके और इसी टेकनलोजी पर based defense laboratory जोथपूर ने तीन variant भी जो है जारी किये हैं एक तो short range chef rocket medium range chef rocket और long range chef rocket इनी को विक्सित किया है देखे friends यह आप देख रहे हैं यह aircraft है और यह आप यहाँ से देख रहे हैं light है ना तो यह क्या है यह जो है aluminium या फिट जिंक की strips हैं ठीक है उनको release किया जा रहा है aircraft के दोरा तो इससे क्या होता है जो radar होती है किसी missile की radar होती है वो confused हो जाती है जब aircraft इस तरह की light छोड़ता है इस तरह की aluminium या फिर jinx के जो strips हैं इनको छोड़ता है तो इससे क्या होता है radar की जो area है उसमें नहीं आ पाता है radar खुद confused हो जाती है तो इससे क्या होता है, मिसाइल अटैक से एरक्राफ्ट बच जाता है, तो यहां पर देखिए, यह कोई नवल शिप है या बोट है क्या सकते हैं, यह उपर एरक्राफ्ट है, तो इसने जो है, यह एलम्यूनियूम जिंक की जो स्ट्रिप्स होती है, इनको रिलीस कर दिया है, तो इससे क्या होगा कोई भी मिसाइल आ रही होगी तो उसके रेडार में नहीं आ पाएगा क्योंकि इतने सारी टार्गेट उसके सामने बन गए हैं तो उससे क्या है वो विशलिस हो आती है तो इसी तरह की टेक्नलोजी विक्सित किये हैं DRD ओने डॉक्टर भीम राव अंबेड करगी 130 वी जयनती के उपलक्ष में केंदर सरकार ने किस दिन सारवजनिक अवकास की घोशना की है यानि पब्लिक होलिडे की घोशना की है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन D 14 अप्रेल तो फ्रेंड्स 14 अप्रेल को सेंटर गुर्मेंट ने कहा है कि इस दिन पब्लिक होलिडे रहेगा और यह किसके तहत किया है इन्होंने इसकी जो सेंटर गुर्मेंट के पास पावर है कि यह पब्लिक होलिडे जो है डिकलेर कर सकती है साथ ही आपको यह भी बता दें कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इनका जन्म 14 अप्रेल 1891 को महो जिसे अब डॉक्टर अंबेडकर नगर बोलते हैं मध्य परदेश में हुआ था और इनकी डेथ 6th of December 1956 को हो गई थी साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए कि 1990 में इनको भारत रतने से सम्मानित किया गया था साथी फ्रेंट्स यह आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा जो पुस्तके लिखी गई हैं यह कई बार एक्जाम में पूछ लिजाती हैं तो कुछ 10-11 बुक्स हैं और इन में से एक ना एक बुक आपके एक्जाम में पूछ जाती है तो इसलिए आप ध्यान से देखेगा इस्क्रिंशोट ले लिजेगा जो लोग रिपना चाहते हैं बाकि नौट डाउन कर दीजेगा ये बुक्त कई बार पुछी जाए चुकी है caste in India, thoughts on Pakistan, Pakistan और partition of India, ancient Indian commerce, against the madness of Manu, Buddha or Karl Marx, riddles in Hinduism, the problem of the rupee, its origin and its solution ये तो हाली में एक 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 बुछी गई थी what Congress and Gandhi have done to the untouchables, Mr. Gandhi and emancipation of untouchables, Federation versus freedom and मुकनायक ये वीकली ही पब्लिश होता था, जन्ता ये भी वीकली पब्लिश होता था और बाइसकृत भारत तो friends ये सबी आपके लिए काफी important है और ये सबी डॉक्टर भीमरा उंबेटकर द्वारा लिखी गई है आगे बढ़ते हैं, BCCI की ब्रस्टचार निरोधक इकाई यानि Anti-Corruption Unit के नए चीफ के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है तो ये न्यूक्त किया गया है, शबीर हुसेन S. खंडवाला को तो देखिए, गुजरात के फोर्मल DGP सबीर हुसेन, सेखदम खंडवाला, इनको जो है BCCI की Corruption Prevention Unit का निया चीफ मनाया गया है और इन्होंने जो है Ajit Singh को Replace किया है, BCCI के बारे में Friends काफी Important Facts हैं तो इसको जान लेते हैं देखिए, इसका Headquarters Mumbai में है, President Saurav Ganguli है, Secretary है, Cricket के जाने माने जानकार J. Shah और Men's Coach है, रवी सास्त्री, Women's Coach है, वुरकेरी रमन और Grant Govan, ये BCCI के पहले President थे और Anthony D. Mello, ये BCCI के पहले Secretary थे इसका Theme क्या है, तो Options आपके सामने है, और Correct Answer होगा Option C, Building a Fairer, Healthier World तो Friends, 7 April 2021 को जो World Health Day मनाया जा रहा है, इसका Theme है, Building a Fairer, Healthier World साथी हम revise कर लेते हैं, अभी तक April में हमने कौन-कौन से Days देखे हैं, World Autism Awareness Day, ये हमने April 2 को मनाया है, International Day for Mind Awareness and Assistance in Mind Action, ये 4 April को हमने मनाया है, International Day of Conscience, ये 5 April को मनाया है, International Day of Sport for Development and Peace, ये 6 April को मनाया है, साथी International Day of Reflection on the 1994 Genocide Against the Tutsi in Rwanda, ये भी Friends, 7 April को मनाया जाता है, यानि इसको जो है Observe किया जाता है, देखें, तूटसी जो है, ये एक रवांड़ा में Minority Ethnic Group थी, ठीक है, तो इसके कम से कम 50-60,000 लोगों का जो है, नरसंगार कर दिया गया था, वहां की जो Armed Milicia हैं उनके द्वारा, आरिबियाई की किस पूरवर गर्वर्णर को, ब्रिटैनिया इंडस्ट्रीज का अत्रिक्त निदेशक निउक्त किया गया है, यानि Additional Director बनाया गया है, तो Friends, इसका सही आंसर होगा Option B, डॉक्टर उरजीत पटेल को, आपको मालूम होगा कि डॉक्टर उरजीत पटेल ने रगुराम राजन को रिप्लेज किया था, एजर गवर्णर ओफ आर्बियाई और ये 2016 से 2018 तक इस्पत पर रहे हैं, साथी फिलाल ये हाल ही में National Institute of Public Finance and Policy, इसकी गवर्णिंग बोडी के चेर्मेन है, दक्षिन ACI वुसू Championship जहां भारत के अनियन मिधुन ने स्वर्ण पदक जीता है, किस देश में आयुजित की गई, तो फ्रेंट्स ये आयुजित की गई है नेपाल में, तो नाम याद रखेगा अनियन मिधुन, तो फ्रेंट्स इननोंने 70 kg केटेगरी में जो है भारत को रिप्रेजेंट किया, और ये जो South Asian वुसू Championship हुई, ये काट मंडू नेपाल में हुई है, और फ्रेंट्स, he is the first वुसू player from Southern India to reach the Indian team, तो देखे एक तरह की वुसू जो है, ये martial art ही होती है, ठीक है, जैसी ये है, Taekwondo है, Aikido है, Sambo, Kung Fu, ये wrestling है, Sumo, ठीक है, तो इसी तरह से ये martial art होती है, वुसू, भारत के 48 में मुख्य नियाधीज के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो फ्रेंट्स, इसका सही answer होगा, option D, नुथालापती, वेंकटा, रमना, तो फ्रेंट्स, ये बनाए गए है, और President of India के दुआरा इनको appoint किया गया है, ठीक है, किसके तैयत, Article 124 के तैयत, President को ये power है, कि ये जो है, Chief Justice of India, इनको नियुक्त करते हैं, और फ्रेंट्स, ये 48 वे, Chief Justice of India रहेंगे, और ये 26 अगस 2022 को retire होंगे, ठीक है, और ये जो है, बोड़े सा आपके बदले आए हैं, क्योंकि मैं retire हो रहे हैं, साथि आपको ये भी जानना चाहिए, कि ये agriculture background से हैं, और आंदरप्रदेश से belong करते हैं, साथि आपको ये भी जानना चाहिए, कि Article 124, ये Establishment and Constitution of Supreme Court के बारे में बताता है, Article 126, ये Appointment of Acting Chief Justice के बारे में बताता है, साथि Article 127, ये Appointment of Ad-hoc Judges के बारे में बताता है, Ad-hoc Judges, ये क्या होता है, देखे, जो Chief Justice of India है, अगर किसी स्थिति में पर पाते हैं, कि किसी फैसले को लेने में, या फिर अगर कोई उनके पास इस तरह का केस आया है, जहांपर कि उनके पास strength नहीं है जजेज की इतनी, ठीक है, तो वे क्या कर सकते हैं, किसी रिटायर, जो कि सुप्रीम कोर्ट में जज रह चुका हो, या हाई कोर्ट में जज रह चुका हो, तो उसको invite कर सकते हैं, कि as a judge आप कारी कीजिए, ठीक है, इसके लिए प्रेजिडेंट की permission भी ये ले ले लेते हैं, तो उसको बोलते है, ad hoc judges, रूस में राष्ट पतिया कारेकाल कितने वर्सका होता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, 6 साल का, तो ये question इसलिए लिए गया है, क्योंकि देखिए, Russian President Vladimir Putin science law allowing him to stay in power till 2036, देखिए, Russian President Vladimir Putin ने एक legislation को approve कर दिया है, जिसके तहद अब में 2036 तक कम से कम, जो है, अब Russia के President बन सकते हैं, देखिए, होता क्या है आपर, पहले क्या होता था रशिया में, चार साल तक की term होती थी President की, ठीक है, और कोई भी लगातार, तीसरी बार, President नहीं बन सकता था रशिया में, ठीक है, तो इसके लिए क्या हुआ, देखिए, शुरू में इन्होंने जो पुतिन थे, इन्होंने शुरू में अपने दो टर्म किये, President की रूप में, ठीक है, लेकिन जब तीसरी बार यह आई, तो फिर यहां का जो Constitution है, वो allow नहीं करता है कि आप तीसरी बार लगातार जो है, President बने, तब यह क्या हुआ, यह Prime Minister बन गए, 2008 में, ठीक है, अब 2008 में Prime Minister बन गए, तो consecutive तीसरी बार President नहीं बन पाए, उसके बाद क्या किया इन्होंने, 2012 में फिर यह President बन गए, ठीक है, अब यहां से फिर से इनका पहला टर्म सुरू हो ठीक है, जो कि आप एक Constitution बताया गया है, लेकिन अब इन्होंने क्या किया है, एक Legislation को पास कर दिया है, इसके तहट अब क्या हो सकता है, कि यह जो है, अब जो है, यह 2036 तक अपने दो और टर्म जो है, पूरे कर सकते हैं, पहले जो है, यह 4 साल तक ही टर्म होती थी, President की, ल हुआ है, इसमें इनको additional powers भी दी गई है, जिसके तयाती judges को fire कर सकते हैं, ठीक है, और जो Parliament द्वारे जो low pass हुआ है, उसको भी reject कर सकते हैं, ठीक है, तो इन्होंने तो चायना को भी जो है, पीछे छोड़ दिया है, आगे बढ़ते हैं, मनोहर परिकर, Brilliant Mind, Simple Life, पुस्तक के ल जापान के हैं, इनका हाली में इधन हो गया है, उन्होंने किस छेतर में Nobel पुरुसकार जीता था, तो फ्रेंट्स, इन्होंने physics के छेतर में Nobel पुरुसकार जीता था, ठीक है, तो ये जापान के थे, और साथ ही इन्होंने blue light emitting diodes, यानि LEDs, इसके छेतर में, इसके development के छेतर म और Kendriya bank governor की बैठक की मेजबानी की, तो options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option A, India, India hosts first meeting of BRICS finance ministers and central bank governors, तो friends, इसमें जो हमारी finance minister है, निर्मला, सीतारमन, इन्होंने, और Reserve Bank of India के governor, जो है, सक्तिकान दास, ठीक है, इन्होंने भी इसमें participate किया है, BRICS मतलब, Brazil, Russia, India, China and South Africa, Center for Innovations in Public Systems, Center for Innovation in Public Systems, CIPS, जो की हाली में खबरों में रहा, ये कहां पर इस्तित है, तो friends, ये इस्तित है, हैदराबाद में, और ये भी देखिए, An Autonomous Center of Administrative Staff College of India, Established by the Government of India, तो ये किसलिए, खबरों में रहा, Util Innovation Mission, Join Hands with CIPS for Innovations in Public Systems, तो देखिए, Util Innovation Mission, ठीक है, जिसको की निती आयोग द्वारा संचालित किया जाता है, तो इन्होंने Center for Innovations in Public Systems, जो कि हैदराबाद में इस्तित है, तो इसके साथ partnership की है, ठीक है, और उसी के लिए Util Innovation Mission, यानि की Innovation के लिए अलग-अलग technologies, जो है, चालू करने के लिए, ठीक है, अच्छा, ये मैंने आपको बताई दिया कि Center for Innovations in Public Systems, ये 2010 में, इसके स्थापना की गई थी, और ये हैदराबाद में जो है, इस्तित है, केवाल इतना ही इस question में आपके लिए important है, Miami Open, पुरुष, 2021 का title किसने जीता है, तो ये जीता है, फ्रेंड्स, होबर्ट होरकेज ने, तो जो होबर्ट होरकेज हैं, ये पॉलेंड के हैं, और इन्होंने जैनिक सीनर, ज पहले भी पढ़ लिया था, MC की उसके रूप में, ये जीता है, औस्टेलिया की slave party ने, किस बैंक ने, जापान बैंक के साथ, अंतराष्टे सहयोग के लिए, वन बिलियन यूएस टोलर का रिंड समझोता किया है, तो ये किया है, इस्टेड बैंक ओफ इंडिया ने, और किस के साथ, वन बिलियन यूएस टोलर का लोन साइन किया है, और इससे पहले भी जो है, वन बिलियन का साइन कर चुके है, वन बिलियन डॉलर का, तो अब टोटल कितना हो गया है, टो बिलियन यूएस टोलर का हो चुका है, और फेंड्स, ये आप देख लीजे, Board of Directors SBI के, तो शिष्टूरा हिरनने केसी, जैविक विरासत इस्थल किस राज्य में है, यानि जो ये शिष्टूरा हिरनने केसी, Biological Heritage Site है, ये किस राज्य में है, तो ये है महाराष्ट में, तो ये किसले न्यूज में है, देखिए, महाराष्ट गवर्मेंट ने, महाराष्ट में जो यह एक तरह की जो है काफी दूलडब फ्रेश वाटर फिश होती है तो यह यहाँ पर पाई गई है पहले बार पाई गई है तो इसलिए इसको बाई डाइवर्श्टी हेरिटेस साइट गोशित कर दिया गया है करंट अफेर्श फंडा को टेलिग्राम पर भी जोइन कर सकते हैं यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट कुईजिस हम आप सब भी लिए डालते हैं साथी डिसकसन ग्रूप में आप किसी भी कोश्चन का सोलूशन पा सकते हैं दोस्ते हैं आपर करंट अफेर् प्राम दोस्ते हैं प्राम प्राम कर सकते हैं आपर में आपर रेग्स